हेलो एंड गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हैं आप सभी के सभी? सब ठीक ठाक? संडे का दिन है और इसको हम क्या करेंगे, यूटिलाइज करेंगे। जुलाई के जितने भी हमने क्या करें Current Affairs क्विज वाले हमने जितने भी प्रैक्टिस करे थे उन सभी को हम क्या करके एक साथ कंपाइल करके उनको क्या करेंगे यहाँ पर आज डिस्कस डिस्कस करेंगे। Good morning, good morning, good morning, good morning. कैसे हो आप सभी के सही? तो ऑलरेडी आप सभी को पता है, जितने भी देखिए जुलाई के अंदर में हमने इस सेशन को लेट शुरू किया था, तो जितने भी सेशन के अंदर मैंने Current Affairs के क्वेश्चंस आपको कराए हैं उन सभी का मैं कंपाइलेशन लेकर आपके लिए आ चुका हूं जुलाई महीने के। और अब क्योंकि अब ये एक अगस्त से यानी कि अगस्त महीने के अंदर में रेगुलर होगा, तो यानी कि अगस्त के पूरे के पूरे महीने के Current Affairs आपके पास में होंगे, तो उनको मैं लास्ट डे पर हमेशा क्या करें करेंगे हम रिवाइज कर लिया करेंगे। Good morning, good morning, good morning, good morning. चलिए, और सभी के सभी कैसे हो? सब ठीक ठाक है? घर में सभी के सब ठीक ठाक है? मन ठीक है सभी का? सब कुछ, कोई दिक्कत कोई परेशानी तो नहीं है? चलिए, तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं अपने। और एक दो चीज़ें और डिस्कस करूंगा मैं शुरू करने से पहले। उससे पहले ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो हमेशा मैं आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ, कल से इसकी क्लासेस शुरू हो जाएंगी, उसके बाद प्राइजेस भी इंक्रीज हो सकते हैं, कितने इंक्रीज होंगे ये हमें नहीं पता, लेकिन ये आपके पास में अभी बेस्ट अपॉर्चुनिटी अवेलेबल है कि आप अट्ठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में इस कोर्स के अंदर में क्या कर सकते हैं, एनरोल कर सकते हैं। इसमें आपको जीएस मिलेगा Prelims और मेंस के लिए, सी सेट मिलेगा Prelims के लिए, क्रैश कोर्स मिलेगा, Test Series मिलेगी जिसमें चालीस से ज़्यादा टेस्ट हैं, स्टडी मटेरियल मिलेगा, हैंड रिटन नोट्स मिलेंगे, मेंटोरशिप मिलेगी, आपको पर्सनल गाइडेंस मिलेगी, सारी चीज़ें मस्त मिलेंगी आपको इसके अंदर में। ठीक है, तो क्या करिए आप इसके अंदर में कोड क्या यूज़ करना है आपको, पीआरटी लाइव कोड यूज़ करना है। रोज शाम को छः बजे इसकी क्लास हुआ करेगी और कल से इसकी क्लासेस शुरू होनी यानी कि एक अगस्त से इसकी क्लासेस शुरू हो जाएंगी। ठीक है, चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। इसकी पीडीएफ कहाँ मिलेगी अभी बता दे रहा हूँ। पीडीएफ के लिए टेलीग्राम चैनल है प्रशांत तिवारी छब्बीस, ये यूजर नेम है। टेलीग्राम चैनल का नाम है प्रशांत तिवारी पीडीएफ, वहीं पर ही इसकी पूरी की पूरी कंपाइलेशन आपको मिल जाएगी। ठीक है, ये सारी की सारी चीज़ें हैं। और इंस्टाग्राम पर आप मेरे साथ कनेक्ट कर लीजिए, ट्विटर पर कनेक्ट कर लीजिए, क्योंकि काफ़ी और सारी चीज़ें मैं क्या करने वाला हूँ, शुरू करने वाला हूँ, नए नए इनिशिएटिव्स भी शुरू करने वाला हूँ, वो सारी की सारी चीज़ें यहाँ पर रहेंगी। एक बार कमेंट कर देना, मेरे ख्याल में ये कलर सफिशिएंट है, मैं किसी और के कमेंट के हिसाब से नहीं जाऊंगा। एक दो कमेंट अगर बता देंगे तो उस हिसाब से मैं इस कलर के हिसाब से चलूंगा। सेशन को शुरू करने से पहले दो तीन चीजें मैं आपके साथ में यहां पर डिस्कस करना चाहता हूं, दो तीन चीजें डिस्कस करना चाहता हूं। नहीं नहीं, ये रेगुलर क्विज रहेगा, रोज सुबह जो हमारा सेशन होता है एक सात बजे और एक ग्यारह बजे वो रहेगा। ये उसका कंपाइलेशन है, क्योंकि काफी सारे बच्चे मांग करते हैं कि सर अब मान के चलो एक अगस्त को हमने जो पढ़ा, एक जुलाई को जो हमने पढ़ा था उसका क्विज हमने उस दिन तो प्रैक्टिस कर ली, आते आते लास्ट तक हमें याद नहीं रहेगा, तो ये क्या करो लास्ट जाते जाते महीने का रिकैप करा दिया करो। तो वो चीज के लिए मैं आपको यहां पर डिस्कस करने की कोशिश करता हूं आपके साथ में यूपीएससी के बारे में कुछ चीजें हैं।
आप सभी के सभी थोड़ा सा पेशेंस बना के रखिएगा, थोड़ा सा पेशेंस बनाकर रखिएगा। आप में से काफी सारे लोग तुरंत कमेंट करने लग जाते हैं, मैं यूपीएससी की बात कर रहा हूं। तो यूपीएससी में दोस्तों आप सभी को पैटर्न पता होना चाहिए। यूपीएससी के अंदर में Prelims होता है, फिर मेंस होता है, फिर उसके बाद में इंटरव्यू होता है। ये चीज समझिए। Prelims के अंदर में दो पेपर होते हैं, एक जीएस होता है और एक सीसैट होता है, ठीक है, याद रखिएगा। अब जीएस के बेसिस पर आपके जितने भी नंबर यहां पर आते हैं, आपकी क्या बनती है, यहां पर कट ऑफ बनती है। और यहां पर सीसैट के अंदर में आपके जितने भी नंबर आते हैं उसके बेसिस पर आप क्या करते हो, क्वालिफाई करते हो। मान के चलिए 66 या 68 के आसपास में नंबर आपको चाहिए होते हैं आप क्वालिफाई करने के लिए। फिर मेंस के अंदर में एसए का पेपर होता है, क्वालिफाइंग दो लैंग्वेज के पेपर होते हैं, GS paper one, GS paper two, GS paper three, GS paper four होता है, ऑप्शनल के पेपर होते हैं। उसके बेसिस पर आपके यहां पर जितने नंबर आएंगे और आप अगर क्वालिफाई करके फिर इंटरव्यू में जितने नंबर आएंगे इनको ऐड करके आपके क्या बनते हैं, फाइनल मेरिट बनती है, आपका रिजल्ट आता है। I hope यहां तक सभी को क्लियर है, यहां तक बिल्कुल सभी को क्लियर है। तो यूपीएससी की तैयारी में कुछ सब्जेक्ट्स आपके कोर सब्जेक्ट होते हैं, ऑलरेडी मैंने आपके साथ में डिस्कस किया है, जैसे एक पॉलिटी, एक इकोनॉमी, एक जियोग्राफी और उसके बाद में हिस्ट्री। हिस्ट्री, ठीक है। ये सारे के सारे क्या होते हैं, आपके कोर सब्जेक्ट होते हैं, जिनके ऊपर मैं कहूंगा आप क्या करिए, ज्यादा फोकस करिए इन सभी के ऊपर में, ठीक है। अब तैयारी दोस्तों, कभी भी Prelims की कोई तैयारी नहीं होती है, एक चीज याद रखिएगा, Prelims के लिए कभी भी तैयारी नहीं करी जाती है, Prelims के लिए कभी भी तैयारी नहीं करी जाती, तैयारी हमेशा मेंस के लिए की जाती है, Prelims के लिए रिवीजन करी जाती है, दैट्स इट, बस। अब आप में से काफी सारे बच्चे, दरअसल ये टॉपिक मैं इसलिए लेकर आया हूं क्योंकि मैक्सिमम बच्चे ये गलती आप सबके सब ये कर रहे हो कि आप सबके सब Prelims पे फोकस कर रहे हो। मेरे से मैक्सिमम बच्चे क्वेश्चन पूछते हैं कि सर नेक्स्ट ईयर का Prelims निकालना, उसके लिए क्या करूं? भाई ये चार सब्जेक्ट पढ़ लो, करंट अफेयर करके चले जाओ, निकल जाएगा। लेकिन क्या उससे आपका exam निकलेगा? क्या नहीं निकलेगा, बिल्कुल भी नहीं निकलेगा। तो ये गलती अपनी लाइफ के अंदर में प्लीज मत दोहराना कि आप मेंस के लिए तैयारी मत करें। मेंस के लिए तैयारी करने का मतलब क्या, आपने एथिक्स को छुआ ही नहीं है, आपने सिर्फ रटने के लिए याद कर लिया कि भैया 123 से ऑर्डिनेंस निकलता है, 213 से स्टेट के अंदर में ऑर्डिनेंस निकलता है। लेकिन मान के चलिए आपके ऊपर में ऑर्डिनेंस को एनालाइज करने के लिए क्वेश्चन आ जाए कि ऑर्डिनेंस इतने ज्यादा फ्रिक्वेंटली यूज हो रहे हैं, इसका क्या सिग्निफिकेंस है, तो आप सबके सब आंसर नहीं लिख पाओगे। अगर 250 वर्ड में आंसर लिखने को आ जाए तो आप नहीं लिख पाओगे। तो इसलिए मेरा पर्सनल लेवल पर आपको बहुत दिल से ये सजेशन, देखिए मैं पांच मिनट इस सेशन के अंदर मैं इसी पे लूंगा, बाकी तो क्वेश्चन प्रैक्टिस आपको करनी है यार।
और ये क्वेश्चन प्रैक्टिस मैं नहीं कराऊंगा, किसी भी यूट्यूब चैनल पर चला जाओ कराएगा ही। मैं यहां पर आपके साथ में एक बड़े भाई होने के नाते कुछ चीजें आज शेयर करने की कोशिश करना चाहता हूं कि आप सभी के सभी ज्यादा फोकस क्या करिए, मेंस के ऊपर में करिए। चीज अगर पढ़ रहे हैं, मान के चलिए आपने मॉडर्न हिस्ट्री उठा ली, ठीक है, लेकिन आप में से मॉडर्न हिस्ट्री के अंदर सारे के सारे फैक्ट पे रटने पे लग जाते हो, फैक्ट फैक्ट फैक्ट, उससे पेपर नहीं निकलेगा। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि मॉडर्न हिस्ट्री के अंदर में लेबर क्लास, वर्किंग क्लास, इनका कंट्रीब्यूशन बताइए, विमेन्स का कंट्रीब्यूशन बताइए। अगर आप रटके चले जाओगे तो चीजें बिल्कुल भी नहीं हो पाएंगी, नहीं हो पाएंगी, ट्रस्ट मी, नहीं हो पाएंगी। तो मैं आपको ये सारी की सारी चीजें कह रहा हूं कि आपको तैयारी जो करनी है वो जीएस के हिसाब से करनी है। जैसे GS paper one, GS paper two, GS paper three. GS paper one में क्या आता है, हिस्ट्री पूरी आ गई, ancient, medieval, modern art and culture, post independence, world history, geography आ गया पूरा, इंडियन सोसाइटी आ गई, तो उसको कंप्लीट करो। जीएस पेपर टू कंप्लीट करो। फैक्ट्स के पीछे मत भागो दोस्तों, एनालाइज करो, एनालिटिकल स्किल्स को डेवलप करो। करंट अफेयर के अंदर में एक घंटा, डेढ़ घंटा, मैक्सिमम दो घंटा लगा दो, एक एनालिसिस देख लो और एक क्या करो, किसी का भी मैगजीन को फॉलो कर लो, दैट्स इट, बस। उसके अलावा आपका फोकस किसके ऊपर में होना चाहिए, आपका फोकस होना चाहिए किस पे, मेंस के लिए पढ़ने के लिए। अभी आंसर नहीं लिख पा रहे हो कोई बात नहीं, एक या दो महीने के अंदर में एटलीस्ट इतनी नॉलेज गैदर कर लो कि आप आंसर लिख सको दोस्तों। तो ये प्लीज आपसे मेरी तहे दिल से रिक्वेस्ट है कि ये चीजें करो। और एक चीज और आपसे मैं डिस्कस करने की कोशिश करता हूं, यूपीएससी इतना डिफिकल्ट क्यों माना जाता है, उसके अंदर में एस्पिरेंट से क्या मांगा जाता है, ये क्वालिटी डेवलप करने की कोशिश करी, क्योंकि यहां पर अभी भी जो चैट के अंदर में आप सबके सब जो कमेंट कर रहे हो, आप अभी भी तैयारी से रिलेटेड कमेंट नहीं, सी सेट के लिए बताओ, पेशेंस रखो यार, आ जाएगा। बुक की लिस्ट, बुक की लिस्ट मैं पेस्ट कर दूंगा। सी सेट के लिए क्या करना है, एसएससी का कहीं पे भी पढ़ाया जा रहा है उसको फॉलो कर लो। सी सेट का लेवल इतना टफ हो रहा है, आती तो मैथ्स टेंथ तक ही है, रीजनिंग आती है, इंग्लिश आती है, ये तीन ही चीज आती है सी सेट के अंदर में। उसके अंदर में प्रॉब्लम क्यों होती है, क्योंकि हमारा फोकस पूरा जीएस के ऊपर में होता है, सी सेट के ऊपर फोकस नहीं करते, इस कारण से प्रॉब्लम हो जाती है। सी सेट को करने के लिए क्या करना है भैया, पेपर से चार महीने पहले थोड़ा थोड़ा पढ़ना शुरू कर देना, टेस्ट लगाना शुरू कर देना, क्लियर हो जाएगा। लेकिन आप सबका पूरा का पूरा फोकस किस पे है, इन सब चीजों के ऊपर में है। तो मैं आपको यूपीएससी एस्पिरेंट से क्या डिफरेंट चीज मांगी जाती है जिससे आप एग्जाम को क्लियर कर सकते हो, वो चीज डिस्कस करना चाहूंगा। सबसे पहले आपसे मांगा जाएगा कंसिस्टेंसी मांगी जाती है। बाकी सारी चीजें देखिए, यूपीएससी एस्पिरेंट के अंदर में आप बहुत सारी चीजें ऐड कर सकते हो कि ये होना चाहिए वो होना चाहिए, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कंसिस्टेंसी। आपने कभी अपने एग्जाम, स्कूल के एग्जाम, कॉलेज के एग्जाम में और यूपीएससी में डिफरेंस समझा है? स्कूल का एग्जाम आता है, कॉलेज का एग्जाम आता है, आप सभी के सभी कहते हो दस दिन है, सोलह घंटे पढ़ लेंगे, टेंशन की बात नहीं है।
वो जो 16 घंटे पढ़ने वाला जो टेम्परामेंट, वो जो 10 घंटे पढ़ने वाली कंसिस्टेंसी है ना, वो पूरे साल चाहिए यूपीएससी के अंदर, तभी आप exam निकाल पाओगे। दूसरी चीज यहां पर आपको पेशेंस होनी चाहिए। ये चीज अभी से डेवलप कर लो, वरना लाइफ के अंदर बहुत पछताओगे। ये जो आप छोटी छोटी सी बातों में बेचैनी होती है ना, वो अपनी से धीरे धीरे क्लियर करना शुरू करो। एक टाइम पर सारी चीजें नहीं क्लियर होती भाई, टाइम लगेगा। आप सबके साथ समस्या क्या है, पहले दिन ही बुक लेकर बैठे हो, अभी तक कुछ नहीं पता था, एक दिन पहले यूपीएससी का डिसाइड किया है, पहले दिन ही किताब खोली और पहले दिन ये सोच रहे हो कि सब कुछ ज्ञान आ जाए। नहीं हो सकता। वो मूर्ख हैं जो तीन तीन साल से लगे पड़े हैं। थोड़ा तो मेच्योरिटी रखो, पेशेंस रखो, पेशेंस रखने की कोशिश करो, पेशेंस रखने की कोशिश करो। तीसरी चीज, सबसे इंपॉर्टेंट चीज, पेशेंस रहेगा तो परसिस्टेंस सब कुछ आ जाएगा। हार्ड वर्क करने से पीछे मत हटो। आपके हार्ड वर्क को कोई रिप्लेस नहीं कर सकता, कभी भी, कभी भी कोई रिप्लेस नहीं कर सकता, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें, ये तीन क्वालिटी अपने exam के लिए डेवलप कर लो, आप लाइफ के अंदर में कभी भी पीछे नहीं जाओगे, ट्रस्ट मी। बाकी देखिए बुक लिस्ट मैं जानता हूं आपके अंदर में बहुत सारी बेचैनी है। कल या परसों के अंदर में मैं एक पूरी डिटेल्ड बुक लिस्ट मेंस के पर्सपेक्टिव से इंस्टाग्राम पर पोस्ट बनाकर पेस्ट कर दूंगा, टेंशन मत लो। सीसेट के लिए क्या क्या सोर्सेज होने चाहिए, क्या क्या बुक लिस्ट है, वो भी मैं आपको क्या करूंगा, पेस्ट कर दूंगा, टेंशन मत लो। जो सफिशिएंट, जो मेरी मेरी हिस्ट्री जानना चाह रहे हैं सभी के सभी, भाई मैं इंटरव्यू में अपीयर हुआ उससे आपको क्या हो जाएगा, मैंने क्या पढ़ा वही तो एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूं यार, आपसे मैं चीजें वो शेयर कर रहा हूं जो आपको नहीं करना है। और आप सबके सब ज्यादा फोकस, पता है आजकल के दिमाग में क्या परेशानी रहती है आजकल के बच्चों में या दोस्तों में सभी में ये रहती है कि हम सामने वाले को सुनते नहीं हैं, अपने बैकग्राउंड में ये प्रिपेयर करके चलते हैं कि इसका जवाब क्या देना है या इससे काउंटर क्वेश्चन क्या पूछना है। एटलीस्ट कभी थोड़े टाइम के लिए आप क्या करिए, एटलीस्ट पेशेंस रखिए, पेशेंस बहुत जरूरी है। Book, time table, time table से रिलेटेड बातें शेयर कर चुका हूं। इवन मैं तो यहां तक हद तक प्लान कर रहा हूं कि मैं नेक्स्ट एक साल का आप सबके लिए एक पूरा डिटेल टाइम टेबल बनाकर इंस्टाग्राम पर पोस्ट करूं और रेगुलर आपके साथ टच में रहूं। मैं इस हद तक काम करने की कोशिश कर रहा हूं, बट लेकिन थोड़ा सा पेशेंस रखिए, थोड़ा सा पेशेंस रखिए, ठीक है। तो इसकी पीडीएफ कहां मिलेगी, प्रशांत तिवारी पीडीएफ नाम के टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, ठीक है। तो वो सारी चीजें अवेलेबल हैं। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं अपने इस सेशन को, ठीक है, ठीक है, ठीक है, क्लियर। चलें आगे बढ़े, चलें। पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। फर्स्ट क्वेश्चन, Current Affairs की रिवीजन कर रहे हैं, जल्दी जल्दी क्वेश्चन लगाएंगे। Which of the following is famous national park which is well known for its salt water crocodile? Concepts revise होंगे, कॉन्सेप्ट्स रिवाइज होंगे, सारी चीजें होंगे, ठीक है। चलो कॉन्सेप्ट रिवाइज करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। चलिए फटाफट से शुरू करिए। पहला क्वेश्चन, सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल के लिए कौन सा नेशनल पार्क क्या है, फेमस है? कौन सा नेशनल पार्क फेमस है सॉल्ट वाटर के लिए? जल्दी से बताओ, आंसर देना शुरू करो। कौन सा है? भीतरकनिका। भीतरकनिका नेशनल पार्क कहां पर है? उड़ीसा के अंदर में, प्लीज याद रखिएगा, उड़ीसा के अंदर में। अब उड़ीसा क्यों इंपॉर्टेंट है उसके पीछे चार पांच पॉइंट याद कर लो भैया। जो प्रेसिडेंट है मुर्मू जी, वो कहां से? उड़ीसा से हैं इस समय, प्लीज याद रखिएगा। मयूरभंज, संथल, सारी चीजें। प्लस में इसलिए ट्राइब्स जो हैं, उड़ीसा की ट्राइब्स पीवीटीजीज के अंदर सबसे ज्यादा पाई जाती है, इसलिए उड़ीसा और ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गया ट्राइब्स के लिए, कल्चर, ट्राइब्स, इन सब चीजों के लिए। प्लस में रिसेंट टाइम में एनवायरमेंट से रिलेटेड अगर देखा जाए तो भी उड़ीसा बहुत ज्यादा क्या है, न्यूज में है। तो इसलिए मैंने यहां पर ये क्या किया, जैसे गहीरमाथा बीच हो गया, ऑलिव रिडली टर्टल हो गए, इसलिए क्या है ये बहुत ज्यादा क्या है उड़ीसा। तो उड़ीसा से रिलेटेड जब न्यूज आए तो उसको थोड़ा सा क्या करिए, ज्यादा फोकस करिएगा। तो कहां पर है? भीतरकनिका, इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा भीतरकनिका, ठीक है, क्लियर है। तो इसका क्या है, भीतरकनिका नेशनल पार्क, ये सेकेंड लार्जेस्ट मैंग्रोव फॉरेस्ट है इंडिया के अंदर में, और ये रामसर साइट भी है, ठीक है। और प्लीज याद रखिएगा कौन सी नदी के ऊपर, और आप एक और चीज ध्यान रखिएगा, कौन सी नदी, महानदी, प्लीज याद रखिएगा, बैतरणी, ब्राह्मणी और धामरा, इनके उसके ऊपर में होता है, ठीक है, प्लीज याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्लियर है। अगला question, international space station, Russia international space station से अपने आप को बाहर निकालना चाह रहा है। भारत 2030 तक अपना इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन बनाने की कोशिश कर रहा है, ठीक है, दो चीजें होगी। और तीसरी चीज क्या होगी, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के अंदर में सारी चीजें क्या है अभी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। कलर, ठीक है, कलर कह रहे हैं क्या, चलिए ये कलर कर लें, आप सबके सब इसमें करेंगे। चलिए ये कलर, अब बताइए इसका आंसर दीजिए कि जॉइंट प्रोजेक्ट है किन किन स्पेस एजेंसीज का, इसरो का, नासा का, जापान का, चाइना का और रॉस कॉस्मोस का, किसका है बताइए फटाफट से, बता दीजिए, बता दीजिए फटाफट से, बता दीजिए फटाफट से। तो इसके अंदर में कौन कौन है, ये पांच कंट्रीज का जॉइंट प्रोग्राम है। यूएसए है, जापान है, यूरोप है, कनाडा है, रशिया है, प्लीज याद रखिएगा। तो इंडिया नहीं है इसके अंदर में, तो इंडिया नहीं है तो ये गलत, ये गलत। अब कौन बचा, क्या चाइना है? नहीं है, फोर भी नहीं है, तो फोर गलत होती, ये गलत, ये गलत, और कौन, ये गलत। डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, डी इसका करेक्ट आंसर, क्या आंसर हो जाएगा, डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, डी डी डी। चाइना नहीं है इसके अंदर में, प्लीज याद रखिएगा, चाइना नहीं है, पांच कंट्रीज का है, चौथा नहीं है, तो क्या होगा, टू थ्री एंड फाइव, ये प्लीज याद रखिएगा, ठीक है, क्लियर है। तो किनके किनके बीच में है, कनाडा, कनाडा प्लीज याद रखिएगा, यूएस, रशिया, जापान, कनाडा और यूरोप, प्लीज याद रखिएगा पांच, ये पांच याद रखिएगा, ठीक है।
ठीक है, क्लियर है, क्लियर है। तो प्लीज याद रखिएगा इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन, ये गलत है, यहाँ पर बी नहीं है, पिछले वाले का आ गया गलती से किसी स्लाइड का, वो मेरे को ध्यान आ गया था, लेकिन जब मैंने बना दी, भेज दिया था उसके बाद मुझे ध्यान आया। तो उसका करेक्ट आंसर क्या होगा, डी इसका करेक्ट आंसर होगा। पीडीएफ में भी करेक्ट कर लीजिएगा प्लीज, जब मैं पीडीएफ शेयर करूंगा तो कर लीजिएगा। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, डी होगा, डी होगा, डी। ऑलरेडी बताया पांच कंट्रीज, तो कौन कौन सी कंट्रीज हैं, इसरो नहीं है, ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, अब या ये हो सकता है या ये हो सकता है, तो चाइना है क्या, नहीं है, चाइना नहीं है, तो फोर्थ कहां कहां है, ये है, ये है, ये है, तो गलत हो गया, तो डी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है, डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोई लोग कह रहे हैं येलो रख लो, कोई लोग कह रहे हैं ग्रीन रख लो, ठीक है, ठीक है, अब भाई ये तो बड़ी समस्या वाली बात है। चलिए अगला question, WTO is a successor of the जो गैट एग्रीमेंट था, general agreement on tariffs and trade, ये कब बना था, वर्ल्ड वॉर टू के बाद में बना था, सेकंड वर्ल्ड वॉर टू के बाद में बना था, उसका क्या है, सक्सेसर है डब्ल्यूटीओ। पहली बात तो ये कह रहे हैं डब्ल्यूटीओ की जो टॉप डिसीजन मेकिंग है वो हर साल तीन साल के बाद में क्या है, मिलती है। बताइए इसमें से करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बता दीजिए फटाफट, बता दीजिए। ठीक है, तो इसके अंदर में क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, क्या नाम है, सॉरी मैं बी बी चल रहा हूं सारी चीजें, इसका मैंने सोचा इनकरेक्ट है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ए, यानी कि बी जो है सेकंड स्टेटमेंट वो तीन साल में नहीं, हर साल दो साल में मिलते हैं, थ्री इयर्स में नहीं, दो साल में मिलते हैं। तो सेकंड स्टेटमेंट क्या है, गलत है। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, ए। क्या हो जाएगा, ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, वन ओनली इसका क्या है, करेक्ट आंसर है। ठीक है, क्लियर है, क्लियर है, ठीक है, क्लियर है, ठीक है। चलिए फटाफट से चलते हैं, अब फालतू की बातें नहीं करनी अपने को, अब जल्दी से फटाफट। तो कब बना था डब्ल्यूटीओ, 1995 में बना था। जल्दी से रिवीजन करेंगे फटाफट से डब्ल्यूटीओ। अब डब्ल्यूटीओ के अंदर में आपको कंफ्यूज क्या करेंगे, ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं कि भैया डब्ल्यूटीओ के अंदर में सर्विसेज से भी रिलेटेड एग्रीमेंट है, आपके उससे गुड्स से रिलेटेड भी एग्रीमेंट है, और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट से रिलेटेड भी क्या है, एग्रीमेंट है। सारे के सारे याद रख लेना, ये पीपीटी शेयर कर दूंगा, प्लीज याद रखना। अगला question, which of the following is known as the snow leopard capital of the world? Snow leopard, snow leopard का कैपिटल किसको जाना जाता है वर्ल्ड के अंदर में? स्नो लेपर्ड का आईयूसीएन स्टेटस भी आपको पता होना चाहिए। स्नो लेपर्ड कौन कौन सी कंट्रीज में पाया जाता है यह भी आपको पता होना चाहिए। भारत के कौन कौन से स्टेट्स में पाया जाता है यह भी आपको पता होना चाहिए। प्लीज याद रखिएगा, भारत के जो माउंटेन रेंजेस जैसे जम्मू कश्मीर हो गया, लद्दाख हो गया, हिमाचल हो गया, उत्तराखंड हो गया, उधर की तरफ चले जाएंगे, जब आसाम हो गया और उधर की तरफ अरुणाचल प्रदेश हो गया, वहां पर पाया जाता है। तो प्लीज याद रखिएगा इसका करेक्ट आंसर क्या है, हेमिस नेशनल पार्क। कहां पर है? लद्दाख के अंदर में है। क्या है? लद्दाख के अंदर में है स्नो लेपर्ड। प्लीज याद रखिएगा स्नो लेपर्ड क्या है, ये देखिए इसकी तस्वीर। हेमिस नेशनल पार्क को क्या है, लद्दाख के अंदर में जो है उसको बोला जाता है कि सबसे ज्यादा, मतलब कैपिटल माना जाता है, सबसे ज्यादा डेंसिटी अगर कहीं पर है तो यहीं पर ही है। ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला question, which of the following components comes under the capital expenditure of union budget. अब ये न्यूज के अंदर में इतना ज्यादा है, इतना ज्यादा है, इतना ज्यादा है कि इसको आप सोच नहीं सकते।
कैपिटल एक्सपेंडिचर बजट के अंदर में हमने अनाउंस कर दिया, बजट के अंदर में हमने अनाउंस कर दिया कि भैया कैपिटल एक्सपेंडिचर इंक्रीज करने वाले हैं। तो कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या होता है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या होता है, ये एग्जाम में आएगा, आपको लिख के रख लो। कैपिटल एक्सपेंडिचर वो एक्सपेंडिचर जिसके थ्रू या तो एसेट क्रिएट हो रहा है या लाइबिलिटी हमारी क्या हो रही है, कम हो रही है। वैसे रिसीट भी होता है कैपिटल, यानी कि कैपिटल का मतलब इन शॉर्ट ये हो गया जिसके तहत में एसेट और लाइबिलिटी का कोई लेना देना हो। कहानी के रूप में याद रख लेना, मान के चलिए आप किसी को कोई लोन देते हो, पैसा देते हो, वो बाद में रिटर्न आएगा, तो यानी कि आपने एसेट क्रिएट कर दिया कि भैया ये बाद में पैसा आएगा, तो कैपिटल हो गया। मान के चलिए आपने किसी से लोन दिया, लोन ले लिया, मैंने किसी से यूएसए में जाके किसी से पैसा उधार ले लिया, तो यानी कि मेरे ऊपर लाइबिलिटी है, मुझे चुकाना है, तो वो क्या हो जाता है, उसको बोलते हैं हम कैपिटल के अंदर में आता है। अब वो पैसा आना और जाना दोनों होता है। और रेवेन्यू का मतलब वो हो गया जिसके अंदर में ना एसेट का लेना देना लाइबिलिटी का। फॉर एग्जाम्पल रेवेन्यू में अगर पैसा जा रहा है तो वो किसमें जा रहा होगा, सैलरी दे रहे होंगे, सब्सिडीज दे रहे हैं, उससे कुछ एसेट तो नहीं बन रहा ना जिससे कुछ रिटर्न मिलेगा। रोड बना दी, रोड बनाना क्या है, कैपिटल एक्सपेंडिचर है, यानी कि मुझे कुछ रिटर्न मिलेगा। लेकिन अगर मान के चलिए मैं किसी को सैलरी दे रहा हूं, मुझे कोई रिटर्न थोड़ी मिल रहा है, कोई एसेट थोड़ी बन रहा है। तो प्लीज याद रखिएगा रेवेन्यू वाला हिस्सा और कैपिटल वाला हिस्सा दोनों के बीच में डिफरेंशिएशन करके रखिएगा। तो ये याद रखिए इसके अंदर में कौन कौन आता है, कंस्ट्रक्शन ऑफ रोड, बिल्कुल सही बात है कैपिटल एक्सपेंडिचर में। रिकवरी ऑफ लोन क्या कैपिटल एक्सपेंडिचर में आएगा? नहीं, ये कैपिटल रिसीट के अंदर में आएगा, क्योंकि मेरे को पैसा रिकवरी होगी, मेरे पास पैसा आ रहा है, रिसीट आ रहा है, गलत। बोरोविंग, पैसा आ रहा है मेरे पास, मैं बोरो कर रहा हूं, यानी कि मेरे ऊपर लाइबिलिटी क्रिएट हो रही है, लेकिन पैसा आ रहा है, यानी कि कैपिटल रिसीट है, तो ये भी गलत। वन ओनली इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, वन ओनली इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो याद रखिए ये मैंने आपके सामने करेक्ट आंसर है, रिसीट वाला हिस्सा यहां पर लिख दिया है, एक्सपेंडिचर वाला हिस्सा यहां पर लिख दिया है। प्लीज याद रखना एक्सपेंडिचर का मतलब खर्चा होना, रिसीट का मतलब आना। अब ये रेवेन्यू वाले में भी आता और जाता है, कैपिटल वाले में भी आता और जाता है। रेवेन्यू वाले में अगर फॉर एग्जांपल आने का देख लें तो भैया कहां से आता है, कोई इंटरेस्ट की पेमेंट कर रहा है तो आ रहा है पैसा, लेकिन इंटरेस्ट की पेमेंट आ रही है, एसेट कम नहीं हो रहा ना, लाइबिलिटी कम हो रही है ना ज्यादा हो रहा है, लेकिन पैसा आ रहा है, तो क्या हो जाए, रेवेन्यू रिसीट के अंदर में आ जाएगा। खर्चा कर रहे हो, खर्चा कहां का कर रहे हो, सैलरी दे रहे हो, पेंशन दे रहे हो, सारी चीजें दे रहे हो, वो क्या है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हो गया। पैसा और कहां कहां से आता है, टैक्स से आता है, टैक्स कई सारे लोग टैक्स पे करते हैं, सारी चीजें ऑलरेडी मैंने शेयर कर लिया, पढ़ा दिया है, प्लीज याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन कि हो तो होलहान केस, नोट डाउन कर लो, 1992 का बहुत इंपॉर्टेंट केस है कि हो तो होलहान केस, प्लीज याद कर लेना इसे, प्लीज याद कर लेना।
तो किससे रिलेटेड है किहोतो होलान केस? किससे रिलेटेड है? किस किहोतो होलान केस किससे रिलेटेड है? किससे रिलेटेड हो जाएगा भाई? सेशन को सबके सब जाने से पहले लाइक जरूर करके जाना। किससे रिलेटेड है? एंटी डिफेक्शन से रिलेटेड है। भाई साहब इतना ज्यादा न्यूज के अंदर में है कि ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा, तो भाई पढ़ा देता हूं फिर से एक बार। एंटी डिफेक्शन है क्या? इंडिया जो हमारा देश है प्यारा भारत, इसके अंदर में सारी चीजें अपने इंटरेस्ट के हिसाब से चलती थी। आजादी के बाद में यह हुआ कि जहां पर पार्टी के पास में क्या है, सरकार, क्योंकि सरकार बनाने के लिए क्या चाहिए होती है, स्पेसिफिक नंबर चाहिए होते हैं, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं, एब्सोल्यूट मेजॉरिटी चाहिए। क्या चाहिए होती है? एब्सोल्यूट मेजॉरिटी। तो वहां पर यह देखा गया कि कई सारे लोग अपनी पार्टी को छोड़कर दूसरी पार्टी को क्या कर रहे हैं, ज्वाइन कर रहे हैं। अब जब दूसरी पार्टी को ज्वाइन करते हैं तो वहां से समस्या क्या आती है, स्टेबिलिटी नहीं रहती। तो इसको ध्यान में रखते हुए राजीव गांधी जी ने 1985 के अंदर में बावनवा fifty second constitutional amendment act pass किया, जिसको हम बोलते हैं टेंथ शेड्यूल ऐड किया, जिसको हम एंटी डिफेक्शन लॉ भी बोलते हैं, प्लीज याद रखिएगा। और इसके अंदर में कुछ प्रोविजंस लिखे। तो इस प्रोविजंस में उन्होंने ये लिखा कि एंटी डिफेक्शन लॉ का मतलब क्या, मान के चलिए कोई पॉलिटिकल पार्टी से अपने रिजाइन कर दे, फॉर एग्जाम्पल मान के चलिए कोई एक्स पार्टी से जीता हुआ है, मान के चलिए कोई बीजेपी से जीता हुआ है और कांग्रेस में चला जाता है, वो एमपी एमएलए है, तो वो क्या होगा, उसकी मेंबरशिप चली जाएगी। पहला पॉइंट तो ये हो गया। दूसरा, मान के चलिए अगर वो अपनी क्या है, इंडिपेंडेंट उसने इलेक्शन लड़ा है और जीतने के बाद में सदन में जाने के बाद में किसी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन कर ले तो भी उसकी मेंबरशिप चली जाएगी। तीसरी चीज, मान के चलिए कोई नॉमिनेटेड पर्सन है, अब उनको कहते हैं भाई साहब आपको छह महीने हैं, आप किसी आइडियोलॉजी को पसंद करते हो तो ज्वाइन कर लो, नहीं ज्वाइन करोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई समस्या नहीं है, लेकिन छह महीने के बाद आप किसी पार्टी को ज्वाइन नहीं कर सकते, ज्वाइन करोगे तो आपकी मेंबरशिप चली जाएगी। और लास्ट, अगर आप कोई व्हिप को मानते हो, नहीं मानते, किसी ने डायरेक्टर डायरेक्टिव दिए, पार्टी ने डायरेक्टिव दिए भैया यहां पर वोट करना है, यहां पर प्रेजेंट रहना, आप नहीं मानते हो तो भी आपकी मेंबरशिप चली जाएगी। यह डिसीजन कौन लेता है? स्पीकर, यानी कि चेयरपर्सन। प्लीज याद रखिएगा। क्या कोई टाइम लिमिट डिसाइडेड है? नहीं, कोई टाइम लिमिट डिसाइडेड नहीं है, प्लीज याद रखिएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। तो किहोतो होलान केस 1992 इसी से रिलेटेड है, जिसके अंदर में सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि भैया जुडिशियल रिव्यू किया जा सकता है, किसका? स्पीकर के डिसीजन का, लेकिन स्पीकर का डिसीजन जब फाइनल आ जाएगा तब। अभी महाराष्ट्र वाले केस के अंदर में क्या हुआ था, ये सारी की सारी चीजें आई थी। क्लियर है? चले एंटी डिफेक्शन, ठीक है, डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, पूरी एक्सप्लेनेशन है। अगला question, consider the following statement regarding puppetry arts, art and culture. भाई साहब art and culture, art and culture से रिलेटेड प्रश्न है। पपेट्री आर्ट से कौन कौन सा है? जैसे शेडो पपेट्स रावण छाया, रॉड पपेट पुतुल नॉच, ग्लव पपेट पवा कुथु, कौन से हैं? सारे के सारे मैच हैं, बताइए फटाफट से बता दीजिए इसके अंदर में, बता दो फटाफट बता दो।
बता दो फटाफट। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, सारे के सारे करेक्टली मैच हैं। ये स्लाइड आपके सामने ये रही, इसको रटके चले जाना, आपके एग्जाम के अंदर में यहां से एक क्वेश्चन जरूर आएगा, आप कर दोगे। पपेट्री, कठपुतली आप सभी ने देखा होगा, कठपुतली, कठपुतली का डांस सभी ने देखा होगा। तो उसके कई सारे फॉर्म होते हैं। एक स्ट्रिंग से, धागे से बांधकर कठपुतली नचाया जाता है, एक शेडो पीछे होता है उसकी शेडो नजर आती है, एक ग्लव्स वाला होता है, एक रॉड वाला होता है। तो ऐसे सारे के सारे होते हैं। तो प्लीज याद रखिएगा शेडो के अंदर में कौन कौन से हैं। जैसे आप छोटा सा एग्जांपल लीजिए, चम जे अच्चा बहुलिया कहां पर, महाराष्ट्र के अंदर में, तोलू बोमलट्टा आंध्र प्रदेश के अंदर, तोगालू गोम्बियट्टू, सारे के सारे एग्जांपल है। रॉड पपेट्री के अंदर देख लें, पुतुल नाच वेस्ट बंगाल के अंदर में, यमपुरी कहां पर, बिहार के अंदर में, ग्लव वाला अगर देख लें तो कहां पर है, पावाकुथु कहां पर, केरला के अंदर में, और स्ट्रिंग वाला देख लीजिए, कठपुतली कहां पर, राजस्थान के अंदर में। ठीक है, चलिए अगला question, consider the following important parts. हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के इंपॉर्टेंट पार्ट्स कौन कौन से हैं? पार्ट फोर फंडामेंटल राइट से डिलीट कर, आ, डील करता है, पार्ट फाइव स्टेट से डील करता है, part eleven relationship between union and states, बताइए सेंटर स्टेट रिलेशन। ठीक है, क्लियर है? बता दो फटाफट से बता दो इसका आंसर। तो क्या आंसर होगा इसका? इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर ये है दोस्तों, क्या पार्ट फोर फंडामेंटल राइट्स की बात करता है? नहीं, फंडामेंटल राइट पार्ट थ्री की बात होती है। तो फंडामेंटल राइट किसके अंदर में आता है? पार्ट थ्री के अंदर में। पार्ट फोर क्या है? डीपीएसपी है, गलत। पार्ट फाइव स्टेट्स की बात करता है? नहीं, यूनियन की बात करता है, गलत। सिर्फ ये सही है पार्ट इलेवन जिसके अंदर सेंटर स्टेट रिलेशन की बात होती है। क्या आंसर हो जाएगा? बी, ओनली थ्री। ठीक है, क्लियर है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। ये रही इसकी एक्सप्लेनेशन। चलिए फटाफट से बढ़ते हैं आगे। अगला question, which among the following steps most likely to be taken at time of economic recession? Economic recession हो रखा है, इकोनॉमिक रिसेशन हो रखा है मेरे प्यारे दोस्तों। अब इकोनॉमी को रिवाइव करना है, इकोनॉमी को रिवाइव करना है, लोगों को ज्यादा से ज्यादा पैसा खर्च करना है, मार्केट के अंदर पैसा ज्यादा जाना चाहिए, मॉनेटरी सप्लाई क्या होनी चाहिए? ज्यादा होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? ज्यादा होनी चाहिए। पहला ऑप्शन देखिए, कट इन टैक्स रेट, यहां तक बिल्कुल सही बात लग रही है, टैक्स रेट को कम कर देंगे, लोगों के पास ज्यादा पैसा रहेगा। लेकिन क्या होगा, इंक्रीज कर दिया इंटरेस्ट रेट पे, नहीं, इससे मनी सप्लाई क्या हो जाएगी? डिक्रीज हो जाएगी। अभी भैया मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, आ, कितनी बार डिस्कस कर चुके हैं, गलत। Increase in expenditure of public project, इसका बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या टैक्स रेट को इंक्रीज किया जाएगा? नहीं, बिल्कुल नहीं। रिडक्शन ऑफ एक्सपेंडिचर नहीं, एक्सपेंडिचर को बढ़ाना, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यूपीएससी का। ठीक है, चलें आगे बढ़े फटाफट। तो बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखते हैं, किसको ब्लू कार्बन के नाम से जाना जाता है? ईजीएस्ट क्वेश्चन, ईजीएस्ट क्वेश्चन मुझे यूपीएससी के अंदर में कोई लगा तो ये लगा था। तो क्या हो जाएगा, ब्लू कार्बन किसको बोला जाता है? वो कार्बन जो ओशन और कोस्टल इकोसिस्टम के द्वारा कैप्चर कर लिया जाए उसको बोला जाता है ब्लू कार्बन बोला जाता है। क्या बोला जाता है उसको? ब्लू कार्बन बोला जाता है। फटाफट से आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए।
पूरे की पूरी एक्सप्लेनेशन है आपके सामने। चलिए अगला question, union minister for micro small and medium enterprises, उन्होंने एक स्कीम लॉन्च करी है, इनिशिएटिव है समर्थ नाम का, जो महिलाओं के लिए लॉन्च किया गया है, पहली स्टेटमेंट। दूसरा, समर्थ एक मिनिस्ट्री ऑफ पावर के द्वारा लॉन्च किया गया, जहां पर बायोमास को क्या किया जाएगा, यूज किया जाएगा कोल के साथ में। तो बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा मेरे प्यारे दोस्तों, बता दो फटाफट से क्या होगा, ठीक है, बता दो फटाफट, बता दो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो जी हाँ, समर्थ नाम की एक इनिशिएटिव को शुरू किया गया है, किसके द्वारा, आपके किसके द्वारा, एमएसएमई मिनिस्ट्री के द्वारा शुरू किया गया, जिसके अंदर में कहा गया कि महिलाओं के लिए क्या किया जाएगा, अलग अलग इनिशिएटिव्स लिए जाएंगे महिलाओं के एंटरप्रेन्योरशिप को आगे बढ़ाने के लिए। बिल्कुल सही बात है। और समर्थ तीन है, एक महिलाओं वाला हो गया एमएसएमई का, दूसरा मिनिस्ट्री ऑफ पावर वाला भी समर्थ है, बिल्कुल सही बात है, 2021 के अंदर मैंडेट किया गया था, जहां पर अभी क्या होता है, कोयले को जलाकर क्या किया जाता है, इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन किया जाता है। तो कहा गया कि नहीं भाई साहब, इसकी जगह पर अब क्या करना चाहिए, हमें फाइव टू टेन परसेंट क्या करना चाहिए, बायोमास का भी इस्तेमाल करना चाहिए। और एक और समर्थ है, वो क्या है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री से रिलेटेड, जहां पर कैपेसिटी बिल्डिंग की जाएगी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा C, both one and two correct है, C both one and two correct है। इसकी पीडीएफ शेयर कर दूंगा, ज्यादा टेंशन लेने वाली बात नहीं है। तो समर्थ क्या है, मिनिस्ट्री ऑफ पावर के द्वारा भी लॉन्च किया गया था, क्योंकि हम कोयले का इस्तेमाल करना क्या करना चाहते हैं, कम करना चाहते हैं। कोयले का इस्तेमाल क्यों कम करना चाहेंगे मेरे प्यारे दोस्तों, क्योंकि हमें क्या करना है, कार्बन डाइऑक्साइड का एमिशन को क्या करना है, कम करना है। ऐसे मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल ने क्या किया था कि जो टेक्सटाइल सेक्टर है उसके अंदर में कैसे कैपेसिटी बिल्डिंग की जाए, उसके लिए प्लीज याद रखिएगा, ठीक है। क्लियर है, क्लियर है। चलें फटाफट, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स किसके द्वारा रिलीज किया जाता है? वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स किसके द्वारा रिलीज किया जाता है? किसके द्वारा रिलीज किया जाता है? याद रखिएगा इसको, रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर। प्लीज याद रख लेना इस नाम को, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए इस समय, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए इस समय पर। किसके द्वारा रिलीज किया जाता है? रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर के ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। वर्ल्ड के अंदर में प्रेस को कितनी फ्रीडम है, किस कंट्री में प्रेस को कितनी फ्रीडम है, उसके बेसिस पर क्या किया जाता है, कंट्रीज को रैंक किया जाता है। तो प्लीज याद रखिएगा, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे कब मनाया जाता है? थर्ड मई को मनाया जाता है। पहली बात तो याद रख लेना, यह भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। उस दिन दोस्तों ट्वेंटिएथ एडिशन लॉन्च किया गया वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स, किसके द्वारा? रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर के द्वारा। और भारत की रैंकिंग इसमें सबसे खराब रैंकिंग दी गई। भारत की रैंकिंग कितनी आई? 180 में से 150। प्लीज याद रखिएगा। तो अब इसके बाद में बहुत बड़ा हंगामा मचा। हंगामा यह मचा कि भाई साहब भारत के अंदर में तो प्रेस को फ्रीडम है ही नहीं, प्रेस को फ्रीडम है ही नहीं। तो इसलिए एक और याद रखिएगा, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे, उससे रिलेटेड क्या है, 1991 का विंडहॉक डिक्लेरेशन, जिसको यूनेस्को ने अडॉप्ट किया था, उसके आधार पर यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने 1993 के अंदर में क्या किया, ये कहा कि हम भाई थर्ड मई को क्या करेंगे, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे के रूप में मनाएंगे। ठीक है, क्लियर है। चलें अगला question, consider the following statement.
फ्लैग से रिलेटेड, हमारे तिरंगे से रिलेटेड। कई बार प्रश्न आ चुका है, कई बार पूछा जाता है, और आपको पता है इस समय पर वैसे भी फ्लैग से रिलेटेड आजादी के अमृत महोत्सव के कारण में फ्लैग वैसे भी क्या है, न्यूज के अंदर में बना हुआ है। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए सभी के सभी, बताइए इस प्रश्न का उत्तर दीजिए। जो प्रेजेंट फ्लैग है इसको किसने डिजाइन किया? पिंगाली वेंकैया जी ने डिजाइन किया। आर्टिकल 51 ये कहता है, आर्टिकल 51 क्या है? फंडामेंटल ड्यूटी। ये कहता है कि हमें अबाइड करना है किसके कॉन्स्टिट्यूशन को, रिस्पेक्ट करना है किसको, हमारे आइडियल्स को, इंस्टीट्यूशन को, नेशनल फ्लैग को, नेशनल एंथम को, हमें क्या करना है, उनको रिस्पेक्ट करना है। और जो नेशनल फ्लैग हमारा अभी है, तिरंगा जिसको हम कहते हैं, उसको हमने कब अडॉप्ट किया? 22 जुलाई उन्नीस सौ उनचास के अंदर में हमने इसको क्या किया है, अडॉप्ट किया है मेरे प्यारे दोस्तों। बता दीजिए फटाफट से, बता दीजिए फटाफट से, बता दीजिए, इसका भी आंसर दे दीजिए। करंट अफेयर का क्वेश्चन है ये, करंट अफेयर का डायरेक्ट क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा न्यूज में बना हुआ था, आर्टिकल था हिंदू न्यूज़पेपर के अंदर में भी, इंडियन एक्सप्रेस के अंदर में भी। बता दो भाई फटाफट से इसका आंसर दो। देखिए मैम कि कितने लोग आंसर दे रहे हैं, मैं वेट करता हूं इस बार थोड़ा सा। वाह भाई वाह, बहुत बढ़िया, शाबाश। चलिए देखिए इसमें भी लोग गड़बड़ करने लग गए ना। पहली बात समझिए, जी हाँ, जो हमारा नेशनल फ्लैग है उसको पिंगाली वेंकैया जी ने बनाया, जो अभी प्रेजेंट टाइम में है। पहली बात बिल्कुल सही बात है। दूसरी चीज अगर हम देखने की कोशिश करें तो क्या है, आर्टिकल 51 बिल्कुल सही बात है, ये कहता है फंडामेंटल ड्यूटी है, बिल्कुल सही बात है, ये कहती है फंडामेंटल ड्यूटी, ठीक है, फंडामेंटल ड्यूटी सही बात है। और क्या उन्नीस सौ उनचास के अंदर में जो हमारा नेशनल फ्लैग है उसको हमने अडॉप्ट किया था? नहीं, उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर में 1947 22 जुलाई को, प्लीज इस फैक्ट को याद रखिएगा। थर्ड स्टेटमेंट गलत, वन एंड टू बिल्कुल सही, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वन एंड टू। क्या हो जाएगा? ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है। तो प्लीज याद रखिएगा जो प्रेजेंट फ्लैग है हमारा उसको हमने स्वराज फ्लैग के ऊपर में बनाया, उसके अंदर कुछ चेंजेस किए, प्लीज याद रखिएगा, बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कॉन्स्टिट्यूशन अगर स्टैट्यूटरी प्रोविजन देखा जाए तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में फंडामेंटल ड्यूटी के अंदर में लिखा है, हमारे पास में कई सारे लॉज हैं जहां पर यह है कि हमें कैसे प्रिवेंट करना है इंप्रॉपर यूज को, कैसे रेस्पेक्ट करनी है, और नेशनल फ्लैग को कब अडॉप्ट किया गया कॉन्स्टिट्यूट असेंबली के द्वारा, 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, ठीक है। चले अगला क्वेश्चन, न्यूज में भैया बहुत ज्यादा काटसा, काटसा बहुत ज्यादा न्यूज में। ये दरअसल फैक्ट जो है 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस वाला हिंदू न्यूज़पेपर से उठाया गया, इसलिए यूपीएससी के लिए क्या हो जाएगा, ये बहुत ज्यादा प्रिय क्वेश्चन हो जाएगा। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। Consider the following statement regarding countering America's adversary through sanctions act, CAATSA. The main objective of CAATSA to counter Iran, Russia, China and South Korea. पहली बात, it empowers the US president to impose some sanctions on persons engaged in a significant transaction. बिल्कुल सही, बताइए क्या होगा इसका करेक्ट आंसर मेरे प्यारे दोस्तों।
ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, ये स्टेटमेंट गलत है। क्यों? क्योंकि 2017 में काटसा नाम का एक एक्ट पास किया गया जिसके अंदर में पावर दी गई प्रेसिडेंट को कि इन तीन कंट्रीज के साथ में अगर कोई ट्रेड करता है तो उसके ऊपर में क्या लगाए जा सकते हैं, सैंक्शंस लगाए जा सकते हैं। तो तीन कंट्री कौन कौन सी हैं? रशिया है, ईरान है और कौन है? नॉर्थ कोरिया। उसका चाइना का कहीं पर भी जिक्र नहीं है, तो फर्स्ट गलत, टू ओनली इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसीलिए आपको पता होगा ईरान के साथ में हमने क्या किया, ऑयल को खरीदना बंद कर दिया। रशिया से जो एस फोर हंड्रेड हम खरीद रहे थे उसके ऊपर में यही टेंशन थी कि भैया एस फोर हंड्रेड कहीं रोक ना लगा दी जाए काट सके कार्ड में, लेकिन हमने क्या किया, उसमें क्या किया, हमने वेवर ले लिया। तो प्लीज याद रखिए उसका बी क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, नीति आयोग और मेटा यानी कि जिसको फेसबुक के नाम से जाना जाता है, उन्होंने एक ऑब्जेक्टिव शुरू किया, गोल, गोल प्रोग्राम शुरू किया है। और इस प्रोग्राम का एम क्या है कि वो ट्राइबल जो यूथ है, जो वुमेन है, उनको एम्पावर करेंगे, डिजिटली एम्पावर करेंगे, डिजिटल एम्पावरमेंट होगा उनका। बताइए फटाफट से बता दीजिए, बता दीजिए इसका फटाफट से आंसर बता दीजिए कि नीति आयोग और मेटा ने क्या किया है, एक कोलैबोरेशन किया है, क्या ऐसा किया है बता दीजिए। नहीं मेरे प्यारे दोस्तों, ये गलत है स्टेटमेंट। नीति आयोग ने गोल स्टेटमेंट को जरूर याद रखिएगा, एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन इसमें नीति आयोग नहीं है, इसमें कौन है, ministry of tribal affairs, ministry of tribal affairs, please याद रखिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है, टू ओनली इसका क्या है, करेक्ट है, क्योंकि गोल के अंदर में ये इनिशिएटिव लिया गया है कि कैसे डिजिटली एम्पावरमेंट किया जाए यूथ का, वुमेन का। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी, टू ओनली इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो प्लीज याद रखिएगा, goal going online as leaders, ये जॉइंट इनिशिएटिव है किसका, ministry of tribal affairs and Meta यानी कि फेसबुक का। फुल्ली फंडेड है किसके द्वारा, मेटा के द्वारा फुल्ली फंडेड है। एम क्या है, to digitally empower tribal youth. ठीक है, चलें फटाफट से आगे बढ़े। ठीक है, next question, next question, Bonalu festival is celebrated in which state? Bonalu festival is celebrated in which state? Bonalu festival वो है जहां पर जैगरी के अंदर में वो राइस को मिक्स करके अर्दन पॉट के ऊपर में सर पे रखकर लेकर जाया जाता है। तो बोनालू फेस्टिवल कौन से स्टेट से है, किस में मनाया जाता है, बता दीजिए फटाफट से। इसका करेक्ट आंसर है मेरे प्यारे दोस्तों सी, तेलंगाना के अंदर में मनाया जाता है। प्लीज याद रखिएगा। तो बोनालू एक एनुअल फेस्टिवल है जो दो सिटीज के अंदर में, हैदराबाद और सिकंदराबाद, कहां पर, तेलंगाना के अंदर मनाया जाता है। कहां पर, तेलंगाना के अंदर मनाया जाता है। और ये फेस्टिवल जो, जो गॉडेस हैं महाकाली जी, उनके लिए क्या है, मनाया जाता है। प्लीज याद रखिएगा। बाकी सारी डेफिनेशन आपके लिए क्या है, एग्जाम के लिए जो भी इंपॉर्टेंट है, सारी एक्सप्लेनेशन आपके इस पीडीएफ में अवेलेबल है। ठीक है, अगला question, which of the following country does not share its border with Caspian Sea? Caspian Sea के साथ में कौन सी कंट्री अपना बॉर्डर शेयर नहीं करती है, बता दो भाई। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये भी, और इजी क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है।
ठीक है, बताइए फटाफट। Kazakhstan, Turkmenistan, Armenia, Iran. Kazakhstan, Turkmenistan, Armenia और ईरान, बताइए कौन इसके साथ में बॉर्डर अपनी शेयर नहीं करता। कैस्पियन सी की बात कर रहे हैं हम, कैस्पियन सी, कैस्पियन सी की बात कर रहे हैं। तो ये देखिए आपके सामने ये रहा मैप, कैस्पियन सी कजाकिस्तान करता है, तुर्कमेनिस्तान करता है, ईरान करता है, लेकिन क्या आर्मेनिया करता है? नहीं करता। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? सी इसका करेक्ट आंसर है, आर्मेनिया अपनी बॉर्डर को शेयर नहीं करता। कैस्पियन सी कहां पर है मेरे प्यारे दोस्तों? ये रहा हमारा प्यारा भारत, प्यारे भारत से जब इधर की तरफ हम जाएंगे तो ये रहा कैस्पियन सी, ये रहा ब्लैक सी। दोनों से क्वेश्चन आएगा आपके exam में। कैस्पियन सी को याद रखिएगा, exam के लिए बहुत ज्यादा क्या है, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, क्लियर है। अगला question, in which state Chidambaram Natarajar temple is located? Chidambaram Nataraj temple किस स्टेट के अंदर में स्थित है, किस स्टेट में है ये बताइए फटाफट से। तमिलनाडु में, केरल में, आंध्र प्रदेश में। तमिलनाडु में, केरल में, आंध्र प्रदेश में, बता दीजिए फटाफट से, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इस समय न्यूज में बना हुआ था ये, बता दीजिए फटाफट से। तो ये कहां पर है मेरे प्यारे दोस्तों? ये आपका है कहां पर? ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, कहां पर है? तमिलनाडु के अंदर में। कहां पर है? तमिलनाडु, प्लीज याद रखिएगा। नटराज, शिव जी के जो नटराज वाली मूर्ति देखते हो आप सभी के सभी, वो इसी मंदिर, प्लीज याद रखिएगा। ठीक है, तो ये नाट्य शास्त्र जो भरत मुनि के द्वारा लिखा गया था, जिसके बेसिस पर हम क्या कहते हैं भरतनाट्यम का क्या हुआ था वो सारे, तो जो नटराज क्या है, जो परफॉर्मेंस है जिसके अंदर शिव जी एक डिलाइटेड डांस कर रहे हैं, उसकी फॉर्म यहाँ पर क्या है, पूजा की जाती है इस मंदिर के अंदर, प्लीज याद रखिएगा। ठीक है, क्लियर है, क्लियर है। चोला डायनेस्टी के जो आपके वो समय था तमिलनाडु के अंदर में इसको क्या किया गया, बनाया गया। चलें अगला, Which of the following categories of fundamental rights incorporates against untouchability as a form of discrimination? Untouchability का किस, किसके अंदर में अनटचेबिलिटी को हम काउंट करेंगे, किसके अंदर में, किसके अंदर में भाई बता दो फटाफट, जल्दी से जल्दी फटाफट से बता दो, फटाफट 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 जल्दी से जल्दी। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी, टेंशन नहीं लेना। तो आपके आर्टिकल कहां से, 14 से लेकर 18 कहां तक आते हैं? इक्वालिटी, इक्वालिटी की बात की जाती है। बता दो फटाफट बता दो, right to equality, right to constitutional remedies, right to freedom, right against exploitation. तो क्या हो जाएगा, 17 कहां पर आता है, अनटचेबिलिटी के अंदर में आता है, तो डी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, राइट टू इक्वालिटी 14 से 18, ठीक है, article 17। Next question, in separation in India separation of judiciary from executive is enjoyed by, किसके द्वारा किया जाता है सेपरेशन? सेपरेशन की बात कहां पर की गई है, तो याद रखिएगा डीपीएसपी के अंदर में बात की गई है, किसकी, जहां पर जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव को अलग-अलग करने की बात की गई है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, प्लीज याद रखिएगा, 2022 के अंदर में ही ये प्रश्न आ चुका है ऑलरेडी, याद रखिएगा। ठीक है, क्लियर है।
क्लियर है? चलें फटाफट। तो बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कौन सा आर्टिकल बात करता है? आर्टिकल 50 बात करता है, जहां पर कॉन्स्टिट्यूशन ये कहता है कि ये हमें एफर्ट करना चाहिए कि जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव को क्या किया जाए, अलग अलग कर दिया जाए। और डीपीएसपी क्या है मेरे प्यारे दोस्तों? डीपीएसपी नॉन जस्टिसेबल है, नॉन एनफोर्सिएबल है, प्लीज याद रखिएगा। पार्ट फोर की बात की जाती है, प्लीज याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हत्ती ट्राइब किस स्टेट को बिलोंग करती है? रिसेंटली न्यूज के अंदर में, तो ये ट्राइब से क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है। हत्ती ट्राइब, हत्ती ट्राइब कौन से स्टेट को बिलोंग करती है? हिमाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा, उत्तराखंड। हिमाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा और उत्तराखंड, बताइए कहां से? तो याद रखिएगा हत्ती ट्राइब कहां पर? हिमाचल प्रदेश, याद रखिएगा। हिंदू न्यूज़पेपर के अंदर में करंट अफेयर का ये बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा रहा इस समय पर। तो हत्ती ट्राइब कहां पर है दोस्तों? हिमाचल प्रदेश, प्लीज याद रखिएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा? हिमाचल प्रदेश। तो हत्ती ट्राइब हिमाचल प्रदेश, इसकी सारी की सारी डेफिनेशन, सारी की सारी चीजें आपके साथ में यहां पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चीता से रिलेटेड, चीता से रिलेटेड प्रश्न आपके सामने। Consider the following statement, cheetah के रिगार्डिंग ये क्वेश्चन आप देखिए। In in India cheetah was declared extinct in 1956। Asian cheetah found only in Iran, ठीक है, with less than 100 individuals left. The IUCN status of African cheetah is endangered. बता दीजिए फटाफट। दरअसल क्या है, विश्व के अंदर में दो प्रकार के चीता पाए जाते हैं, एक, एक क्या नाम है आपका एशियन है और एक अफ्रीकन है। तो एशियन और इससे रिलेटेड, क्योंकि अभी रिसेंटली हमने क्या किया है मेरे प्यारे दोस्तों कि Kuno national park, Kuno national park कहां पर है? मध्य प्रदेश के अंदर में। नामीबिया नाम की एक कंट्री है, कहां पर? अफ्रीकन कंट्री है, जिसके यहां से हम क्या कर रहे हैं, अफ्रीकन चीता को लाने की बात कर रहे हैं, कहां पर? भारत के अंदर में रिलोकेट करने की बात कर रहे हैं। तो भारत के अंदर में प्यारे दोस्तों उन्नीस सौ बावन के अंदर में, 1952 के अंदर में क्या हुआ, चीता को एक्सटिंक्ट घोषित कर दिया गया। तो ये स्टेटमेंट क्या है, गलत है। क्या आईयूसीएन स्टेटस अफ्रीकन चीता का क्या है, इंडेंजर्ड है क्या? नहीं दोस्तों, ये भी गलत है। तो क्या है, वन एंड थ्री दोनों की दोनों स्टेटमेंट सही है, बिल्कुल सही है। एशियन चीता इंडिया में एक्सटिंक्ट है, सिर्फ और सिर्फ कहां पाए जाते हैं, ईरान में पाए जाते हैं और सिर्फ मात्र सौ के आसपास में है, ये बिल्कुल सही है। लेकिन इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? आपसे पूछा कौन सी स्टेटमेंट नॉट करेक्ट है, कौन सी स्टेटमेंट सही नहीं है, तो वन एंड थ्री सही नहीं है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा C. One and three statement क्या है, सही नहीं है दोस्तों। तो ये पूरी की पूरी कूनो नेशनल पार्क सारी की सारी चीजें अभी कहां पर, नामीबिया नाम के कंट्री से क्या है, वहां से हम इसको क्या कर रहे हैं, कूनो नेशनल पार्क के अंदर में हम रिलोकेट कर रहे हैं। ये सारी की सारी डेफिनेशन है आपकी कि आईयूसीएन स्टेटस क्या अफ्रीकन का, अफ्रीकन का क्या है आईयूसीएन स्टेटस वल्नरेबल, प्लीज याद रखिएगा। और एशियाटिक चीता का क्या है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड। इंडिया के अंदर में तो इसको क्या किया जा चुका है, एक्सटिंक्ट ही घोषित किया जा चुका है, ठीक है, क्लियर है। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। इकोनॉमिक सर्वे किसके अंडर में प्रिपेयर किया जाता है? बहुत इजी क्वेश्चन है। प्रधानमंत्री के अंडर में, वित्त मंत्री के अंडर में, मुख्य आर्थिक सलाहकार और CAG, prime minister, finance minister, chief economic adviser और कैग के अंडर में, किसके अंडर में किया जाता है?
किसके अंडर में किया जाता है? तो मेरे प्यारे दोस्तों ये भी चीज आपको बहुत आसानी से पता होगी कि हर साल बजट से पहले इकोनॉमिक सर्वे आता है, जिसके अंदर में क्या किया जाता है, पिछला साल कैसा बीता उसके बारे में क्या किया जाता है, एनालिसिस दिया जाता है। तो याद रखिएगा किसके अंडर में, चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर के अंडर में क्या किया जाता है, इकोनॉमिक सर्वे को प्रिपेयर किया जाता है। क्योंकि ये क्यों थे, इन्होंने एक आर्टिकल लिखा था हिंदू न्यूज़पेपर में, तो चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर आपके लिए क्या हो जाता है, इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो economic survey of India annual document है, किसके द्वारा रिलीज किया, किसके द्वारा किया जाता है, फाइनेंस मिनिस्ट्री के द्वारा, लेकिन प्रिपेयर किसकी गाइडेंस में किया जाता है, चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर के अंडर में। ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसके अंदर में आपका ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, maternal mortality ratio, maternal mortality ratio बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि जन्म देते समय पर प्रेगनेंसी के दौरान कितनी महिलाओं की क्या हो जाती है, कितनी माँ की क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है, कितनी माँ की क्या हो जाती है, डेथ हो जाती है, उससे रिलेटेड ये क्या है क्वेश्चन है आपके लिए। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो India has achieved sustainable development goal of MMR of less than 70, पहली बात। मैटरनल मोर्टेलिटी रेशो कि को हम कब काउंट करते हैं कि कितनी महिलाओं की डेथ होती है एक लाख लाइव बर्थ्स के ऊपर में, ठीक है, पहली बात। और तीसरा क्या है, रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया, ये क्या है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर में आता है। ये इसलिए क्योंकि ज्यादातर जो डाटा है इससे रिलेटेड, मैटरनल मोर्टेलिटी रेशो से रिलेटेड या बर्थ से रिलेटेड सारी चीजें किसके अंडर में आती हैं, यही डाटा कलेक्ट करता है। तो प्लीज याद रखिएगा, क्या इंडिया ने अचीव कर लिया? नहीं दोस्तों। दरअसल सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के अंदर में कहा गया है कि हमें यह अचीव करना है कि 70 होना चाहिए एमएमआर। 70 का मतलब क्या, 70 का मतलब क्या कि जितनी भी महिलाओं की डेथ हो रही है वो 70 से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, 70 से कम होनी चाहिए। लेकिन अभी हम इसको अचीव नहीं कर पाए हैं प्रेगनेंसी के दौरान। कितने नंबर के ऊपर में ज्यादातर डाटा आप देखते होंगे कि 1000 नंबर पे कहा जाता है, लेकिन इसका याद रखिएगा 1 लाख लाइव बर्थ पर काउंट किया जाता है। यहां पर 10 लाख लिखा है तो ये भी क्या है, गलत है। तो 3 ओनली क्या है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। 3 ओनली इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। थ्री ओनली, थ्री ओनली इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। ठीक है, चलिए प्लीज याद रखिएगा। तो याद रखिएगा मैटरनल मोर्टेलिटी रेशियो किसको बोला जाता है, जो मैटरनल डेथ है बर्थ देते समय पर कितने 1 लाख के ऊपर में लाइव बर्थ के समय पर कितनी महिलाओं की क्या हो जाती है, डेथ हो जाती है, उसको हम काउंट करते हैं मैटरनल मोर्टेलिटी रेट के हिसाब से। तो आइडियली सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल ने कहा है कि अगर 1 लाख के ऊपर में 70 ये नंबर हम लेकर जाते हैं तो क्या है, हम धीरे धीरे प्रोग्रेस कर रहे हैं, धीरे धीरे प्रोग्रेस कर रहे हैं, लेकिन वो चीज अभी इंडिया ने अचीव नहीं करी है। तो registrar general of India, ministry of home affairs, please याद रखिएगा। ठीक है, क्लियर है। अगला question, the constitution of India provides for both parliamentary form of government, कहां पर, सेंटर पर भी और स्टेट पर भी parliamentary form of government constitution of India provide कराता है, बिल्कुल सही बात। दूसरी statement, the parliamentary government is also known as the Westminster model. Westminster model के नाम से भी क्या क्या है, इसको जाना जाता है पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को। बता दीजिए फटाफट से इस क्वेश्चन का आंसर। ठीक है, ठीक है, बता दीजिए। तो सी, वो दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही है। हिंदू न्यूज़पेपर के एडिटोरियल सेक्शन में से ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, वन इंटू सी, इसका बहुत करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट का मतलब क्या हो गया, जैसे यूएस के अंदर में देखो तो प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, प्रेसिडेंट साहब वहां पर सारी की सारी चीजें। और पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के अंदर में हम क्या बात कर रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर, सीएम वहां पर, तो स्टेट और सेंटर दोनों पर ये चीज है, ठीक है, क्लियर है। चलें, ब्रिटेन, जापान, कनाडा, इन सब में क्या है, प्रेवेलेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेकोंग रिवर कहां से फ्लो नहीं करती है? मेकोंग नदी कहां से फ्लो नहीं करती है मेरे प्यारे दोस्तों? मेकोंग नदी कहां से फ्लो नहीं करती है? तो मेकोंग नदी कहां से फ्लो नहीं करती? क्या चाइना से फ्लो नहीं करती, बांग्लादेश से, वियतनाम से, कंबोडिया से? तो प्लीज याद रखिएगा, बांग्लादेश से मेकोंग नदी फ्लो नहीं करती है। मेकोंग नदी बहुत ज्यादा क्या है इस समय न्यूज में बना हुआ है, क्योंकि ये चाइना कोशिश कर रहा है कि वहां के जितने भी कंट्रीज हैं, कौन कौन सी कंट्रीज ये देख लीजिए, ठीक है, ये देख लीजिए कौन कौन सी कहां कहां से, चाइना से म्यांमार, लाओस, थाईलैंड, कंबोडिया और वियतनाम में जाते हैं। इसी के लिए मेकोंग रिवर कमीशन भी बनाया हुआ है किन कंट्रीज ने, कंबोडिया, लाओस, थाईलैंड और वियतनाम में। इनका कॉन्फ्लिक्ट चलता रहता है किसके साथ में, चाइना के साथ में चलता रहता है, क्योंकि वो नदी ऊपर से चाइना से आ रही है। कहां से आ रही है? ऊपर से चाइना से आ रही है। देखिए, ये देखिए, अगर ये जाए इधर की तरफ में तो इधर से चाइना की तरफ से आ रही है, फिर इधर की तरफ जाती है नीचे की तरफ। तो इसलिए क्या है, कॉन्फ्लिक्ट चलता रहता है कि अपर जो कंट्री है वो डाटा शेयर नहीं कर रहे, कितना यूज करना, सारी चीजें, तो याद रखिएगा मेकोंग नदी, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन इथेनॉल ब्लेंडिंग से रिलेटेड है। इथेनॉल ब्लेंडिंग मेरे प्यारे दोस्तों क्या होता है? इथेनॉल ब्लेंडिंग, इथेनॉल बनाना, इथेनॉल किससे बनाया जाता है बता दूंगा तो आपको पता चल जाएगा। इथेनॉल ब्लेंडिंग क्या है, इथेनॉल को मिक्स करना किसके साथ में, पेट्रोल और डीजल के साथ में मिक्स करना। अभी आप जब अपनी गाड़ी चलाते हो तो पूरा का पूरा क्या करते हो आप, पेट्रोल और डीजल ही पूरा यूज करते हो। तो ये कहा गया है, टारगेट दिया गया है कि क्यों ना एथेनॉल को मिक्स किया जाए पेट्रोल और डीजल के साथ में। तो क्या टारगेट है, ट्वेंटी परसेंट टारगेट हमें अचीव करना है कि एथेनॉल को हमें मिक्स करना है ट्वेंटी परसेंट पेट्रोल के साथ में। तो कब तक मिक्स करना है, क्या हमने टारगेट दो हज़ार तीस तक लिया है, पहले दो हज़ार पचास था उसको हमने दो हज़ार तीस कर दिया है। और किस किस से बनाया जा सकता है, अभी आपने ध्यान दिया होगा दोस्तों, शुगर केन, गन्ना, काफी समय से कोशिश की जा रही है, गवर्नमेंट कोशिश कर रही है कि क्या किया जाए कि शुगर केन से एथेनॉल बनाया जाए। और शुगर केन से अगर एथेनॉल बनना शुरू हो जाएगा तो उससे बेनिफिट क्या मिलेगा, उससे बेनिफिट ये मिलेगा कि आ, मिल के पास में पैसा आ जाएगा, मिल क्या करेंगी वो पैसा फार्मर्स को देंगे, पहली बात। दूसरा, इससे एनवायरनमेंट पे भी इंपैक्ट पड़ेगा कि एथेनॉल वाले जो फ्यूल होते हैं वो क्या है, पॉल्यूशन कम करते हैं, दूसरी बात। और तीसरी चीज दोस्तों कि हम जो फ्यूल हम इंपोर्ट करते हैं वो भी क्या हो जाएगा, उसका नंबर भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। क्लियर है, प्लीज याद रखिएगा। तो गवर्नमेंट ने अभी अपना टारगेट क्या कर दिया है, ट्वेंटी परसेंट कर दिया है, लेकिन भैया वो दो हज़ार पच्चीस तक अचीव करना है। पहले दो हज़ार तीस तक था अचीव करना, अब उसको हमने कहा कि नहीं दो हज़ार पच्चीस तक हम अचीव करेंगे। तो पहली स्टेटमेंट क्या है, गलत है। दूसरे स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। नेशनल जो पॉलिसी है बायोफ्यूल के ऊपर में, उसने कहा भाई वीट हो गया, गेहूं हो गया, राइस हो गया, इनसे भी किया जा सकता है। किसको बनाया जा सकता है, एथेनॉल को बनाया जा सकता है। और टू ओनली इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, टू ओनली इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है। चलें।
तो बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पूरी की पूरी स्टेटमेंट है। कहां पर? 2030 से हमने 2025 का टारगेट ले लिया कि एथेनॉल ब्लेंडिंग हमें करनी है। क्या करनी है? एथेनॉल ब्लेंडिंग हमें करनी है। ठीक है, चलें नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रेसिडेंट को हम नॉमिनल एग्जीक्यूटिव कहते हैं, डी और एग्जीक्यूटिव, टाइटुलर एग्जीक्यूटिव बोलते हैं, और प्राइम मिनिस्टर को हम रियल एग्जीक्यूटिव बोलते हैं। पहले स्टेटमेंट। दूसरे स्टेटमेंट यह है कि प्राइम मिनिस्टर क्या है, हेड ऑफ द स्टेट है, while president head of the government है। बताइए, बता दीजिए फटाफट, फटाफट से बता दीजिए भाई, मजा आ रहा है सभी को या नहीं आ रहा? सबसे बनता है ये खाने, चावल से भी, इवन एक बार क्वेश्चन आ चुका है बीट रूट से बनता है क्या? बीट रूट से भी बनता है। तो जो खाने पीने की चीजें हैं वहां से, वहां से भी बनाने की बात की गई है, खाने पीने की चीजों से बनाने की बात की गई, तो प्लीज याद रखिएगा। अब इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। प्रेसिडेंट क्या है? नॉमिनल एग्जीक्यूटिव है, बिल्कुल सही बात है, नाम के लिए है। तो प्राइम मिनिस्टर क्या हेड ऑफ द स्टेट है? नहीं, ये उल्टा है। प्राइम मिनिस्टर गवर्नमेंट के हेड होते हैं और head of the state president होते हैं। तो ये क्या है? गलत है। तो वन ओनली इसका क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। वन ओनली करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रेसिडेंट का इलेक्शन बहुत ज्यादा न्यूज में है, वहां से इसलिए क्या हो जाएगा, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, क्लियर है? One only, one only. The president is nominal executive. President क्या है? हेड ऑफ द स्टेट है, वाइल प्रेसिडेंट पीएम क्या है? गवर्नमेंट के हेड है। ठीक है, क्लियर है? चलें नेक्स्ट क्वेश्चन। दारलोंग कम्युनिटी किस स्टेट से बिलोंग करते हैं? दारलोंग कम्युनिटी किस स्टेट से बिलोंग करते हैं? दारलोंग कम्युनिटी किस स्टेट से बिलोंग करते हैं? जल्दी जल्दी से फटाफट बताओ। दारलोंग कम्युनिटी किस स्टेट से बिलोंग करते हैं? त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, नागालैंड। त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, नागालैंड। दारलोंग कम्युनिटी कहां से बिलोंग करते हैं? त्रिपुरा से बिलोंग करते हैं। न्यूज में बने हुए हैं, इसलिए ट्राइब से रिलेटेड, कम्युनिटी से रिलेटेड क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। कहां से है? त्रिपुरा से रिलेटेड है। ठीक है, क्लियर है? दारलोंग कम्युनिटी त्रिपुरा के अंदर में कम्युनिटी है। ठीक है, अगला question, consider the following statement regarding medical termination of pregnancy. अभी यूएस के अंदर में क्या किया गया, एक कोर्ट का ऑर्डर आया, कोर्ट के ऑर्डर के बाद में वहां पर यह कहा गया कि यूएस के अंदर में मेडिकल टर्मिनेशन प्रेगनेंसी का नहीं हो सकता। अबॉर्शन कराना, जिसको और सरल भाषा में बोला जाए अबॉर्शन कराना, क्योंकि वहां पर कई सारे स्टेट्स ने लॉ पास किया है कि वहां पर अबॉर्शन अलाउड नहीं है। 1971 के अंदर में भारत के अंदर में मेरे प्यारे दोस्तों एक्ट पास किया गया, जिसके अंदर में हमने कहा कि भारत के अंदर में सर्टेन कंडीशंस के अंदर में क्या किया जा सकता है, ठीक है, क्या किया जा सकता है, अबॉर्शन कराया जा सकता है। तो पहले वो 20 वीक तक अलाउड था, रिसेंटली गवर्नमेंट ने उसमें अमेंडमेंट किया, उसको 20 वीक की जगह पर क्या किया, 24 वीक का घोषित कर दिया। तो क्या है, दोनों के दोनों आंसर सही है, 1 एंड 2 दोनों स्टेटमेंट सही है। इसका सी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्लीज याद रखिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, प्लीज याद रखिएगा, प्लीज याद रखिएगा, ठीक है। चलें ठीक है, चले, तो ये एमटीपी से रिलेटेड और ये अमेंडमेंट से रिलेटेड प्लीज याद रखिएगा। इसके कुछ फैक्ट ये जरूर याद रखिएगा, जैसे क्या है, बारह वीक तक सिर्फ और सिर्फ पहले क्या होता था, एक की जरूरत होती थी, यहां पर भी एक की ही डॉक्टर की सजेशन की जरूरत है। बारह से ट्वेंटी वीक तक पहले दो की जरूरत होती थी रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर्स की, अब सिर्फ एक की जरूरत है। और बीस से चौबीस तक पहले अलाउड ही नहीं था, अब हमने उसको अलाउड कर दिया था सर्टेन कंडीशंस के अंदर में, ठीक है, सर्टेन कंडीशंस के अंदर में, ठीक है। चले भाई, रिपीटेड क्वेश्चन का कमेंट कर रहे हो भाई, हाँ रिपीटेड क्वेश्चन है भाई, ये कंपाइलेशन है दोस्त, ये कंपाइलेशन है, रिवीजन चल रही है, यहां पर हम कॉन्सेप्ट समझ नहीं रहे, हम रिवीजन कर रहे हैं दोस्त, रिवीजन कर रहे हैं, ठीक है। सारी चीजें पहले ही डिक्लेयर करके चलते हैं, फिर भी उसके बाद में ऐसा। Global innovation index, global innovation index released by World Intellectual Property Organisation, WIPO के द्वारा रिलीज किया जाता है। कर्नाटका ने अभी क्या किया, नीति आयोग ने एक इनोवेशन, इंडिया इनोवेशन इंडेक्स को रिलीज किया, उसके अंदर में टॉप किया है। तेलंगाना क्या है, सबसे लास्ट पर रहा है। तो प्लीज याद रखिएगा, नीति आयोग ने रिसेंटली ये क्या किया है, इंडियाज इनोवेशन इंडेक्स, भारत के अंदर में कौन कौन से स्टेट के अंदर में इनोवेशन को ज्यादा प्रमोशन दिया जा रहा है, प्रमोट किया जा रहा है, उससे रिलेटेड इंडेक्स को क्या किया, रिलीज किया है। तो क्या तेलंगाना की लास्ट रैंक आई है क्या? नहीं, तेलंगाना तो भैया सेकंड नंबर पर है, तो ये गलत है, फर्स्ट एंड सेकंड दोनों के दोनों सही है। तो याद रखिएगा क्या हो जाएगा इसका correct answer, one and two, one and two इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, करेक्ट आंसर वन एंड टू हो जाएगा, ए इसका करेक्ट आंसर है। कर्नाटका के बाद में कौन है, तेलंगाना है, हरियाणा है, महाराष्ट्र है। लास्ट पर कौन कौन है आपके, गुजरात हो गया, बिहार हो गया, उड़ीसा हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, ये सब के सब क्या है, लास्ट पर है इस रैंकिंग के अंदर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने प्रेसिडेंट रूल से रिलेटेड है कि जो प्रेसिडेंट रूल है वो सिर्फ और सिर्फ आर्टिकल तीन सौ छप्पन के अंदर में जो ग्राउंड्स मेंशन है उन्हीं पर ही लगाया जा सकता है, पहला। दूसरा क्या है, प्रेसिडेंट रूल को अगर प्रोक्लेम किया जाता है तो उसके अंदर में पार्लियामेंट के द्वारा उसको एक महीने के अंदर में क्या होता है, पास कराना होता है। आप सभी जानते हैं नेशनल इमरजेंसी, प्रेसिडेंट रूल और फाइनेंशियल इमरजेंसी, इन सभी को हमें क्या करना पड़ता है, पार्लियामेंट से पास कराना होता है। तो बताइए, फटाफट से बता दीजिए, फटाफट से बता दीजिए कि प्रेसिडेंट रूल को पार्लियामेंट से एक महीने के अंदर में पास कराना होता है और जो प्रेसिडेंट रूल लगता है सिर्फ और सिर्फ आर्टिकल 356 के ग्राउंड्स पर ही लगता है। तो आर्टिकल 356 के आधार पर प्रेसिडेंट रूल लगता है। और 356 में एक बात नहीं मेंशन है मेरे प्यारे दोस्तों कि मान के चलिएगा संविधान के आधार पर चलने से सरकार फेल हो जाती है तो गवर्नर अपनी रिपोर्ट भेजते हैं और गवर्नर के एंटिसिपेशन के बेसिस पर भी क्या प्रेसिडेंट रूल लग सकता है। साथ में एक और चीज लिखी है उसके अंदर में कि आर्टिकल 365 के अंदर में भी कुछ चीजें मेंशन है। 365 ये कहता है कि सेंटर कुछ डायरेक्शंस दे सकता है किसको, स्टेट को, और अगर वो डायरेक्शन स्टेट नहीं मानता तो भी उसके ऊपर में क्या लग सकता है, प्रेसिडेंट रूल लग सकता है। तो आर्टिकल 356 के अंदर में दो कंडीशंस के ऊपर में क्या लग सकता है, प्रेसिडेंट रूल लग सकता है, प्लीज याद रखिए। तो पहले स्टेटमेंट गलत है, ओनली जो लगा हुआ है कि सिर्फ यहीं पर लग सकता नहीं। दूसरी स्टेटमेंट भी क्या है दोस्तों, गलत है। जो प्रेसिडेंट रूल है उसको हमें दो महीने के अंदर में क्या है, पास कराना पड़ता है। सिर्फ नेशनल इमरजेंसी को हमें पार्लियामेंट से एक महीने के अंदर में क्या होता है, पास कराना होता है, बाकी उसको दो महीने में फाइनेंशियल इमरजेंसी को भी। तो क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर डी, दोनों में से कोई भी स्टेटमेंट क्या है, सही नहीं है। ठीक है, क्लियर है, डी इसका करेक्ट आंसर, कोई भी स्टेटमेंट सही नहीं है। अगला क्वेश्चन, वर्ली पेंटिंग कहां से बिलोंग करती है, किस स्टेट से वर्ली पेंटिंग बिलोंग करती है? वर्ली पेंटिंग कौन से स्टेट से बिलोंग करती है? वर्ली पेंटिंग कौन से स्टेट से बिलोंग करती है? तो महाराष्ट्र से बिलोंग करती है वर्ली पेंटिंग, प्लीज याद रखिएगा। डी इसका करेक्ट आंसर है। वर्ली पेंटिंग कहां से, हाँ मिल जाएगा पीडीएफ, टेंशन मत लो, सभी के सभी को इसका पीडीएफ मिल जाएगा, प्लीज टेंशन नहीं लेनी किसी को भी। वर्ली पेंटिंग कहां से बिलोंग करती है? आपके महाराष्ट्र से बिलोंग करती है। ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ली, तो वर्ली ट्राइब भी याद रखिएगा, प्लीज याद रखिएगा, महाराष्ट्र के अंदर में बहुत पुरानी पेंटिंग है इनकी, वुमेन्स इसके अंदर में इंगेज रहती है, महाराष्ट्र से रिलेटेड। बाथिया कमीशन किससे रिलेटेड है? रिसेंटली न्यूज में था, हिंदू न्यूज़पेपर के अंदर में आर्टिकल था, तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। बाथिया कमीशन किससे रिलेटेड है दोस्तों? महाराष्ट्र के अंदर में इस कमीशन को बनाया गया था कि कैसे लोकल बॉडीज के अंदर में ओबीसीज को रिजर्वेशन प्रोवाइड किया जाए। तो इसका क्या आंसर हो जाएगा? सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। महाराष्ट्र के अंदर में बाथिया कमीशन क्या है, बनाया गया था। बाथिया कमीशन कहां पर? महाराष्ट्र के अंदर में। ठीक है, तो ये क्या है, रिजर्वेशन इन लोकल बॉडीज से रिलेटेड था। ठीक है, क्लियर है, तो सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Next question, Asian Development Bank, भैया न्यूज में था ये, एशियन डेवलपमेंट बैंक न्यूज में था, बता दो फटाफट से। एशियन डेवलपमेंट बैंक से रिलेटेड ये क्वेश्चन आपके सामने है दोस्तों। एशियन डेवलपमेंट बैंक से रिलेटेड क्वेश्चन आपके सामने है कि एशियन डेवलपमेंट बैंक क्या रिलीज करता है, एक रिपोर्ट रिलीज करता है जिसका नाम क्या है, एशियन डेवलपमेंट आउटलुक। और जापान और यूएसए जो है लार्जेस्ट शेयर होल्डर है किसके अंदर में, एशियन डेवलपमेंट बैंक के अंदर में। तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर मेरे प्यारे दोस्तों, फटाफट से इसका कमेंट करके बताइए सभी के सभी। जी हाँ, दोनों की दोनों स्टेटमेंट सही है, सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एशियन डेवलपमेंट बैंक के अंदर में इंडिया भी क्या है, हिस्सेदार है। सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, प्लीज याद रखिएगा। तो एशियन डेवलपमेंट आउटलुक ये रिपोर्ट किसके द्वारा, इसके द्वारा, एशियन डेवलपमेंट बैंक के द्वारा निकाली जाती है। एशियन डेवलपमेंट बैंक कब स्थापित किया गया, 1996 के अंदर में। इसका हेडक्वार्टर कहां पर है, मनीला के अंदर में है, प्लीज याद रखिएगा। भारत भी इसका हिस्सा है। और इसके अंदर में अगर देखा जाए तो लार्जेस्ट शेयर होल्डर कौन है, सबसे पहले कौन है, जापान और क्या नाम है यूनाइटेड स्टेट, फिर चाइना है, फिर इंडिया है, फिर ऑस्ट्रेलिया है, प्लीज याद रखिएगा। ठीक है, ठीक है, क्लियर है, क्लियर है। Next question, consider the following regarding statement regarding anti defection law. Anti defection law के रिगार्डिंग ये क्वेश्चन देखिए। The tenth schedule properly known as the anti defection law was included in the constitution via 52nd constitution amendment act 1985। और दूसरी स्टेटमेंट क्या है, there is no scope of judicial review of speaker decision. Speaker ने जो भी डिसीजन ले लिया उसका कोई जुडिशियल रिव्यू नहीं किया जा सकता। क्या उसका कोई जुडिशियल रिव्यू नहीं किया जा सकता है क्या? क्या उसका कोई भी जुडिशियल रिव्यू नहीं किया जा सकता है स्पीकर ने अगर कोई डिसीजन ले लिया है तो?
बताओ फटाफट, फटाफट से, जल्दी से, फटाफट तगड़े ढंग से लगा दो। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? बिल्कुल सही बात है। अब आप बताइए फटाफट इसका आंसर बताइए। तो इसका करेक्ट आंसर होगा बी। पता है क्यों? क्योंकि आपसे पूछा इनकरेक्ट स्टेटमेंट, तो ये स्टेटमेंट गलत है, ये स्टेटमेंट सही है। जी हाँ, 50 सेकंड से ऐड किया गया था, अभी बताया मैंने आपको। लेकिन क्या जुडिशियल रिव्यू का स्कोप नहीं है? स्कोप है तो अभी अब मैंने आपको पढ़ा है वो कि हो तो होलान केस, तो ये स्टेटमेंट गलत है। तो आपसे पूछा क्या, यूपीएससी यही घुमाता है, इनकरेक्ट पूछा है, तो बी इसका क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा, बी, बी, बी। ठीक है, क्लियर है? तो बी मैंने आपको ऑलरेडी ये सारी चीज मैं आपको बता चुका हूं। स्पीकर और चेयरमैन, चेयरपर्सन क्या लेते हैं, डिसीजन लेते हैं किसी के भी डिस्क्वालिफिकेशन से रिलेटेड। ठीक है, क्लियर है? चलें फटाफट से आगे बढ़े। Next question, under the Indian constitution कि जो कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ हो रहा है वो किसका वॉलेशन है? प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, किसका वॉलेशन हो रहा है, किसका वॉलेशन हो रहा है मेरे प्यारे दोस्तों? तो हमारे जो डीपीएसपी है उसके अंदर में ये लिखा है कि ये स्टेट को इंश्योर करना चाहिए, किसको? स्टेट को ये इंश्योर करना चाहिए कि वेल्थ का कंसंट्रेशन ना हो, पैसा एक जगह पर इकट्ठा ना हो। प्लीज याद रखिए। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? डीपीएसपी का क्या है? वॉलेशन हो जाएगा। अगर कहीं पर भी क्या हो, कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ होता है तो वो किसका वॉलेशन है? डीपीएसपी का। प्लीज याद रखिएगा, DPSP and fundamental right, fundamental right enforceable है, डीपीएसपी एनफोर्सिएबल नहीं है, प्लीज याद रखिएगा। यानी कि फंडामेंटल राइट का अगर वॉलेशन होता है तो आप कोर्ट में जाके कह सकते हो भाई साहब इसको लागू करवाओ, लेकिन डीपीएसपी में आप इस चीज को नहीं जा सकते, ये नहीं कह सकते कि इसको लागू करवाओ। ठीक है, क्लियर है? तो बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट का मतलब क्या है? संवैधानिक गवर्नमेंट का मतलब क्या है? ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का, ठीक है। तो क्या है? रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट है जहां पर नेशनल फेडरल स्ट्रक्चर, क्या कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट। अगर एनसीईआरटी पढ़ लोगे तो एनसीईआरटी के अंदर में फंक्शंस ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में ये चीज साफ साफ लिखा है कि कॉन्स्टिट्यूशन क्या इंश्योर करता है। कॉन्स्टिट्यूशन ये इंश्योर करता है कि भैया मेरे किसी को भी किसी के पास में भी एब्सोल्यूट पावर ना आ जाए कि मैं कुछ भी कर सकता हूं या कर सकती हूं सरकार के पास में, यानी कि सरकार की पावर को लिमिट करने का काम क्या है, कॉन्स्टिट्यूशन करता है। <coughs> Government limited by the terms of constitution, D इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलें तो डी इसका करेक्ट आंसर, एक्सप्लेनेशन आपके सामने है। कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म की बात जब करी जाती है तो कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म का मतलब क्या है कि संविधान, संविधान के हिसाब से सरकार चलनी चाहिए। अगर कॉन्स्टिट्यूशन में ये चीज ना लिखी गई होती कि आपके फंडामेंटल राइट का वॉयलेशन नहीं हो सकता, तो सरकार तो लिमिटलेस है, कुछ भी कर सकती थी। ठीक है, क्लियर है। चलिए next question, Senkaku island recently news में था, ये 2022 का Prelims का क्वेश्चन है।
2022 का सेंकाकू आइलैंड रिसेंटली न्यूज में था, बताइए किससे रिलेटेड है सेंकाकू आइलैंड। अभी हमने हिंदू न्यूज़पेपर में भी सेंकाकू आइलैंड को किया है। तो सेंकाकू आइलैंड क्या है, किसके बीच में डिस्प्यूट है? चाइना और जापान के बीच में क्या है दोस्तों, डिस्प्यूट है, जिसके अंदर में मैरीटाइम डिस्प्यूट चलता रहता है चाइना और जापान के अंदर में, ठीक है। तो यहां पर देखिए ये रहा सेंकाकू आइलैंड, चाइना और जापान, ठीक है, ये रहा सेंकाकू आइलैंड, ठीक है, प्लीज याद रखिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मियावाकी मेथड, ये भी 2022 का Prelims का क्वेश्चन है, 2022 का Prelims का क्वेश्चन है। मियावाकी मेथड किससे रिलेटेड है? मियावाकी मेथड बताइए फटाफट, मियावाकी मेथड। तो मियावाकी मेथड ये है कि आप शहरों के अंदर में, अर्बन एरिया के अंदर में फॉरेस्ट कैसे बनाएं। मान के चलिए अब जमीन धीरे धीरे खत्म होती जा रही है, जनसंख्या इतनी बढ़ती जा रही है कि आप सारे के सारे अर्बन एरियाज बनाते जा रहे हो, सिटीज बनाते जा रहे हो, तो वहां पर फॉरेस्ट कैसे लाया जाए, उसके लिए क्या है, जापान में टेक्निक अपनाई जाती है, उसको बोला जाता है मियावाकी मेथड, कि डेंस फॉरेस्ट कैसे बनाया जाए, कहां पर, अर्बन एरियाज के अंदर में। तो इसका करेक्ट आंसर है creation of many forest in urban areas, C इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। मियावाकी पद्धति प्लीज याद रखिएगा, मियावाकी पद्धति प्लीज याद रखिएगा, ठीक है। तो मियावाकी क्या है, फॉरेस्टेशन से रिलेटेड है, ठीक है, क्लियर है। जापानीज जो बॉटनिस्ट थे अकीरा मियावाकी, उन्होंने 1970 में इसको शुरू किया था, ठीक है, क्लियर है, उनके नाम पे ये किया गया। चलिए अब ये नेशनल एम्बलम से रिलेटेड क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा दहाड़ता हुआ शेर न्यूज के अंदर में बना हुआ था, तो वहां से भी क्वेश्चन ये आ सकता है आपके एग्जाम के अंदर में कि नेशनल एम्बलम से रिलेटेड क्वेश्चन आपके दिमाग में आ सकता है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है। बताइए फटाफट से इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए, बता दीजिए फटाफट से, फटाफट भाई, फटाफट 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 फटाफट, ठीक है। तो क्या है, जो चार एनिमल है नेशनल एम्बलम के अंदर में, कौन कौन से हैं जो, और चार जो एनिमल है वो डायरेक्शन को बताते हैं, north south east west direction को, बिल्कुल सही बात है। चार जो एनिमल है वो एक हॉर्स है, सही बात है। काउ है क्या उसके अंदर में? नहीं, काउ नहीं है। बुल है, बिल्कुल सही बात है। टाइगर है क्या? नहीं। तो हॉर्स है, बुल है, एलिफेंट है, और उसके साथ में कौन है? लायन है, प्लीज याद रखिएगा। तो सेकंड स्टेटमेंट गलत है, वन ओनली करेक्ट है। भाई दहाड़ता हुआ शेर बहुत ज्यादा न्यूज में बना हुआ है, तो ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चार एशियाटिक लायन है नेशनल एम्बलम के अंदर में जो सबसे ऊपर बैठे होते हैं, तीन सामने से हमें नजर आते हैं, एक हमें नजर नहीं आता, ठीक है। और ये कहां से लिया था हमने? सारनाथ लायन कैपिटल से हमने लिया था, प्लीज याद रखिएगा, मौर्यन जो एम्परर थे अशोका से रिलेटेड, ठीक है, क्लियर है। और इसके अंदर में कौन कौन है? एक लायन है, एक बुल है, एक एलिफेंट है, और उसके अंदर में कौन है? एक हॉर्स है। और क्लॉकवाइज डायरेक्शन में क्या कर रहे हैं? मूव कर रहे हैं। किसमें? क्लॉकवाइज डायरेक्शन में क्या कर रहे हैं? मूव कर रहे हैं, ठीक है, क्लियर है, ठीक है। और ये चारों के चारों क्या डायरेक्शन को दिखाते हैं, डायरेक्शन को दिखाते हैं। 24 स्पोक्स हैं व्हील के अंदर में, जिसको हमने क्या किया, अशोक चक्र को अपने भारत के जो हमारा तिरंगा उसके अंदर में लिया है, ठीक है, प्लीज याद कर लीजिएगा, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। कौन सी country black water, black sea के साथ में बॉर्डर शेयर नहीं करती? Romania, Bulgaria, Iran, Turkey. Romania, Bulgaria, Iran, Turkey.
रोमानिया, बुल्गारिया, ईरान और टर्की। बताओ फटाफट से, बताओ भाई फटाफट से, फटाफट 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 बता दो फटाफट से, ठीक है। तो क्या है, ब्लैक सी के साथ कौन बॉर्डर शेयर नहीं करता? ईरान आपका बॉर्डर शेयर नहीं करता। आप देख लीजिए, ये रही ब्लैक सी, ब्लैक सी ये रहा यूक्रेन, यहीं पे तो मार धाड़ चल रही है सारी की सारी। ये रहा क्रीमिया वाला रीजन, प्लीज याद रखिएगा ब्लैक सी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सी ऑफ मरमरा हो गया, आइगन सी हो गया, आपका सी ऑफ अजोव हो गया, कर्च स्ट्रेट हो गया, आपका क्या नाम है, ये सारे के सारे स्ट्रेट हो गए, बहुत ज्यादा क्या है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्लियर है, क्लियर है। तो क्या है, ब्लैक सी, प्लीज याद रखिएगा। Next question, zero budget natural farming एक मेथड है जहां पर हम केमिकल फ्री एग्रीकल्चर को इस्तेमाल करते हैं। ये ओरिजिनली महाराष्ट्रियन जो एग्रीकल्चरिस्ट थे जिनको पद्मश्री मिला है, सुभाष पालेकर जी, उनके द्वारा किया गया था। और जो है यूनियन गवर्नमेंट ने अभी एक कमेटी बनाई है रिसेंटली, जिसके अंदर में उन्होंने कहा है कि एमएसपी और जीरो बजट फार्मिंग को कैसे, एमएसपी से रिलेटेड सजेशन दिया जाए और जीरो बजट फार्मिंग को कैसे आगे बढ़ाया जाए, उससे रिलेटेड बात की गई है। बताओ फटाफट से इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, करेक्ट आंसर क्या होगा? तो याद रखिएगा इसका करेक्ट आंसर है डी। तीनों की तीनों स्टेटमेंट सही है, क्योंकि जितना ज्यादा केमिकल का इस्तेमाल किया, कल मैंने पीआईबी के सेशन में भी लिया, मैंने बताया कि जितना ज्यादा केमिकल इस्तेमाल किया जाएगा, जितना ज्यादा केमिकल यूज होगा, उतना ज्यादा क्या होगा, बीमारियों के चांसेस बढ़ते जाएंगे। भारत के अंदर में बीमारियां धीरे धीरे क्या है, बढ़ती जाएंगी। तो उनको रोकने के लिए क्या किया जा रहा है, ये कोशिश की जा रही है कि कैसे, कि कैसे हम इस चीज़ को इंश्योर करें कि आ, क्या नाम है, जीरो बजट फार्मिंग, यानी कि बजट भी कम हो, केमिकल का भी इस्तेमाल कम हो, ठीक है। चलिए फटाफट से आगे बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ। कौन सा स्टेट, इंडियन स्टेट चाइना के साथ बॉर्डर शेयर नहीं करता? कौन सा इंडियन स्टेट चाइना के साथ अपनी बॉर्डर को शेयर नहीं करता है? तो प्लीज, क्या अरुणाचल प्रदेश कर, नहीं करता, मेघालय नहीं करता, सिक्किम नहीं करता, उत्तराखंड नहीं करता? मेघालय नहीं करता। चाइना के साथ बॉर्डर डिस्प्यूट चल रहा है, तो चाइना के साथ बॉर्डर के अंदर में कौन कौन से स्टेट्स लगते हैं, ये चीज आपको पता होना चाहिए। मैकमोहन लाइन चाइना और इंडिया के जो बॉर्डर है उसको क्या करता है, डिसाइड करता है। तो ये देख लीजिए भारत का मैप, देखिए लद्दाख भी करता है, हिमाचल भी करता है, उत्तराखंड भी करता है, सिक्किम भी, अरुणाचल प्रदेश भी। प्लीज याद रखिए यहाँ पर आपके कहीं पर भी मेघालय नहीं आ रहा, ठीक है, याद रखिएगा। चलें आगे बढ़ें, फटाफट से आगे बढ़ें। अगला question, consider the following statement. Article 30, article 30, it provides that any section of the citizens residing in any part. Article 30 ये कहता है कि भैया किसी के पास भी, कोई भी भारत के अंदर में जो रह रहा है उसके पास में अधिकार है कि अपने उसको क्या कर सकता है, प्रिजर्व कर सकता है, कंजर्व कर सकता है। और आर्टिकल 29 ये कहता है कि भैया सारे के सारे माइनॉरिटीज के पास में अधिकार है कि वो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को क्या कर सकते हैं, स्टैब्लिश कर सकते हैं। बताइए फटाफट से, बताइए फटाफट से, बता दो। तो ये स्टेटमेंट दोनों मैंने उल्टी कर दी है। आर्टिकल उनतीस कहता है कि सभी के पास में कल्चरल, मतलब क्या है, अपने लैंग्वेज को, अपने कल्चर को प्रिजर्व करने का क्या है, अधिकार है, ठीक है। और आर्टिकल थर्टी ये कहता है कि किसी के पास में भी अपने क्या है, इंस्टीट्यूशनल को बनाने का क्या है, अधिकार है। तो ये क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, डी। दोनों की दोनों स्टेटमेंट क्या है, गलत है, क्योंकि हमने क्या किया, आर्टिकल्स को चेंज कर दिया, आर्टिकल्स के जो है उनको हमने क्या करा है, चेंज कर दिया, ठीक है, क्लियर है। तो माइनॉरिटी, ठीक है, किसको तथागत के नाम से भी जाना जाता है, तथागत के नाम से भी जाना जाता है, बताइए फटाफट, किसको तथागत के नाम से भी जाना जाता है? बुद्ध को, अशोक को, चाणक्य को, चंद्रगुप्त को, किसको तथागत के नाम से भी जाना जाता है? तो याद रखिएगा किसको जाना था, बुद्धा जी को तथागत के नाम से भी जाना जाता है, तथागत के नाम से बुद्ध जी को भी जाना जाता है, प्लीज याद रख लीजिएगा, एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो बुद्ध जी से रिलेटेड वैशाख पूर्णिमा, लुम्बिनी में उनका जन्म होता है, लुम्बिनी कहाँ पर है, नेपाल के अंदर में, वहां से रिलेटेड ये क्वेश्चन आएगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, क्लियर है। अगला क्वेश्चन कैग से related, the constitution of India ये कहता है, क्योंकि आर्टिकल 148 ये प्रोवाइड कराता है, आ, क्या मतलब बात करता है किसकी, कैग की बात करता है आर्टिकल 148। पहली बात तो ये आर्टिकल से रिलेटेड क्वेश्चन। दूसरा क्या है, रिपोर्ट जो है कैग की वो किसको सबमिट की जाती है, प्रेसिडेंट को सबमिट की जाती है, फिर प्रेसिडेंट क्या है पार्लियामेंट में उसको रखते हैं। बताइए दोनों में से कौन से स्टेटमेंट सही है, फर्स्ट या सेकंड, बता दीजिए फटाफट से, बता दीजिए फटाफट से, बता दीजिए फटाफट, बता दीजिए इसका क्या करेक्ट आंसर होगा, क्या होगा इसका करेक्ट आंसर, क्या होगा, सी। दोनों की दोनों स्टेटमेंट सही है। क्या है, किससे रिलेटेड आर्टिकल कौन सा है, 148 कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, पहली बात तो याद रखिएगा, ठीक है। और दूसरी चीज क्या है, ये अपनी रिपोर्ट किसको सबमिट करते हैं, प्रेसिडेंट को, फिर प्रेसिडेंट इसको पार्लियामेंट में क्या करते हैं, सबमिट करते हैं, फिर पार्लियामेंट के ऊपर में क्या होता है, डिबेट और डिस्कशन होता है। तो दोनों की दोनों स्टेटमेंट क्या है, सही है, वन एंड टू इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, वन एंड टू सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगली statement I two U two, भैया बहुत ज्यादा न्यूज में है अभी, सारे के सारे वहीं की रीजन की बात करो ना, एशिया, वेस्ट एशिया, सारी चीजों की बात कर रहे हो, तो बताओ फटाफट से आंसर इसका, बताओ फटाफट इस क्वेश्चन का आंसर बता दो, फटाफट से बता दो, फटाफट से बता दो इस क्वेश्चन का answer. I two U two ये क्या है, एक मिलिट्री एग्रीमेंट है और ये ग्रुप है किसका, इंडिया, इसराइल, यूएई, यूएसए का, किसकी ग्रुपिंग है ये, आई टू यू टू। तो प्लीज याद रखिएगा I two U two India, Israel, UAE और यूएसए, इसको हम वेस्ट एशिया का क्वाड भी बोल रहे हैं कई सारे लोग। क्वाड के अंदर में ओरिजिनली जो क्वाड है उसके अंदर में कौन कौन है, इंडिया है, जापान है, यूएस है और कौन है, ऑस्ट्रेलिया है, ठीक है। तो ये मिलिट्री एग्रीमेंट है नहीं, मिलिट्री एग्रीमेंट का मतलब ये होता है कि भैया जिस जिसने इस एग्रीमेंट को साइन कर लिया, एक कंट्री के ऊपर में किसी ने हमला किया तो दूसरी कंट्री भी वहां पर क्या है, जैसे नाटो है तो वो नहीं है, ठीक है। तो टू ओनली यानी कि बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। I two U two please याद रखिएगा, इंडिया, इसराइल इसको बोला गया आई टू, और यूएई और यूएसए इसको बोला गया, ठीक है। और इसराइल और यूएई के बीच में एक एग्रीमेंट साइन हुआ था, उसको बोलते हैं अब्राहम अकॉर्ड बोलते हैं। क्या बोलते हैं, अब्राहम अकॉर्ड बोलते हैं, ठीक है। वेस्ट एशिया, वेस्ट एशिया कौन सा, ये वाला रीजन, प्लीज याद रखिएगा, ठीक है, ये वाला रीजन को वेस्ट एशिया बोला जाता है, ठीक। चलें।
चले फटाफट से next question, next question, medieval time के अंदर में फनम किसको बोला जाता था? फनम, फनम किसको बोला जाता था मेडिवल टाइम के अंदर? फनम, फनम किस नाम से जाना जाता था, क्या था फनम मेडिवल टाइम के अंदर फनम? तो ये जी हाँ, इसको गोल्ड कॉइन्स को फनम के नाम से जाना जाता था। तो प्लीज याद रखिएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, इस साल के यूपीएससी के Prelims के अंदर में क्वेश्चन आया हुआ है, इस साल के यूपीएससी के Prelims में क्वेश्चन है ये, ठीक है। चलें आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है तो गोल्ड करेंसी, ठीक है, ये क्या है आपके यहाँ पर अगर मान के चलिए कहीं पर कोई डिस्प्यूट हो रहा है, इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट हो रहा है, क्लोजर हो रहा है, फैक्ट्री बंद हो रही है, ले ऑफ हो रहा है, तो उनसे रिलेटेड डाटा कौन इकट्ठा करके रखता है? उनसे रिलेटेड डाटा कौन इकट्ठा करके रखता है? तो आपके यहाँ पर कौन डाटा इकट्ठा करके रखता है, कौन इकट्ठा करके रखता है, कौन इकट्ठा? लेबर ब्यूरो, ठीक है, प्लीज याद रखिएगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, ये भी चीज याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है चीजें, रिवीजन करानी है तो सारी की सारी करेंगे भाई, चलें तो याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स से रिलेटेड, सीपीआई, सीपीआई, ठीक है, सीपीआई से रिलेटेड, हाँ ठीक है, चलिए बताइए फटाफट से, सीपीआई से रिलेटेड कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। देखिए हमारे यहाँ पर इन्फ्लेशन को दो इंडेक्स से नापा जाता है, एक डब्ल्यूपीआई है होलसेल प्राइस इंडेक्स और एक होता है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स सीपीआई। तो होलसेल प्राइस इंडेक्स क्या, जो वहां पर होलसेलर को मान के चलिए अगर वो साथ में बल्क में खरीदता है, सौ चॉकलेट दो सौ चॉकलेट खरीदता है, उसको अगर मान के चलिए दस रुपए की चीज अब बीस रुपए मिल रही तो वहां पर हम नापते हैं। और कंज्यूमर यानी कि आप और मैं जो सामान खरीदने गए हमें कितना महंगा मिल रहा है कितना सस्ता मिल रहा है, उसको हम बोलते हैं कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। तो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के अंदर में गुड्स को भी देखा जाता है और सर्विसेज। सर्विसेज क्या दोस्तों, मान के चलिए इंश्योरेंस करा रहे हो, इंश्योरेंस भी तो महंगा और सस्ता होता है। मान के चलिए आप कहीं पर रेस्टोरेंट पे जा रहे हो, वहां पे सर्विसेज महंगी और सस्ती होती है। मान के चलिए आप क्या मैं ओला यूज कर रहे हो, वो भी महंगी और सस्ती होती है। तो ये गलत है, ओनली नहीं है। सीपीआई के अंदर में दोनों की दोनों चीजें होती हैं। डब्ल्यूपीआई में सिर्फ और सिर्फ गुड्स काउंट होते हैं, प्लीज याद रखिए। डब्ल्यूपीआई में सिर्फ और सिर्फ गुड्स और आपके सीपीआई के अंदर में गुड्स और सर्विसेज दोनों के दोनों। बेस ईयर क्या है, 2011-12, बिल्कुल सही बात है। बेस ईयर का मतलब ये होता है दोस्तों कि इस ईयर के रेस्पेक्ट में हम कंपेयर करते हैं कि इस ईयर के रेस्पेक्ट में कितने रेट बढ़ चुके हैं, तभी तो हम इन्फ्लेशन बताएंगे ना कि भाई महंगाई बढ़ गई है, महंगाई कम होगी। करेक्ट आंसर बी हो जाएगा इसका, क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। तो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, ठीक है, प्लीज याद रखिए कौन डाटा रिलीज करता है, एनएसओ डाटा रिलीज करते हैं, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस, वो डाटा इसका रिलीज करते हैं, ठीक है। और बेस ईयर क्या है सीपीआई का, 2011-12, प्लीज याद रखिएगा, ठीक है, क्लियर है, प्लीज याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन राज्यसभा से रिलेटेड, राज्यसभा से रिलेटेड क्वेश्चन है आपके सामने। राज्यसभा पहली बार जब कॉन्स्टिट्यूट की गई थी कब, थर्ड अप्रैल 1952 को, और पहला सेशन थर्टींथ मई 1952 को हुआ था पहली बार।
तो जब चौथा शेड्यूल है हमारा, हमारे को आपको पता होना चाहिए बारह शेड्यूल है टोटल। टेंथ शेड्यूल हमने एंटी डिफेक्शन वाला किया। ऐसी जो चौथा शेड्यूल है वो ये कहता है कि राज्यसभा के अंदर में जो नंबर ऑफ सीट्स हैं उनको स्टेट्स के अंदर में डिवाइड किया जाए। कैसे, कितने सीट्स किस स्टेट के पास हैं, किस यूनियन टेरिटरी के पास है, ये कहां पर लिखा है, चौथे शेड्यूल के अंदर लिखा है। और राज्यसभा का अगर रिकॉर्ड देखा जाए या कहां से उसको इंस्पिरेशन मिलती है, तो 1918 के अंदर है मॉन्टेग क्लैम्सफोर्ड रिपोर्ट नाम आई थी 1918 के अंदर में। इस रिपोर्ट के बेसिस पर क्या हुआ था, नाइनटीन नाइनटीन, उन्नीस सौ उन्नीस वाला एक्ट पास हुआ था। तो प्लीज याद रखिएगा, ठीक है। राज्यसभा से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखिएगा, इसके मेंबर ऑफ पार्लियामेंट क्या होते हैं, छह साल के लिए उनका टेन्योर होता है। ये एक परमानेंट बॉडी है, ये कभी भी डिसॉल्व नहीं होती, जैसे लोकसभा हो जाती है, भंग हो जाती है, ये कभी भी डिसॉल्व नहीं होती। दूसरी चीज क्या है, यहाँ पर हर दूसरे साल पे वन थर्ड मेंबर क्या होते हैं, रिटायर होते रहते हैं, ठीक है, प्लीज याद रखिएगा। तो क्या है इसका करेक्ट आंसर क्या है, डी वन टू एंड थ्री, तीनों की तीनों स्टेटमेंट क्या है, सही है, तीनों की तीनों स्टेटमेंट सही है। राज्यसभा के पास में अलग अलग पावर है, जैसे मान के चलिए ऑल इंडिया सर्विसेज को क्रिएट करने की बात की जाती है तो राज्यसभा के पास में वो पावर है। राज्यसभा का रोल मनी बिल के अंदर में, बजट वाले बिल के अंदर में कोई रोल नहीं होता, ठीक है, ठीक है, ठीक है, क्लियर। अगला, कौन सी लेक को वॉल्यूम के हिसाब से वर्ल्ड की डीपेस्ट लेक बोला जाता है? Largest fresh water lake by volume and world deepest, deepest lake बोला जाता है, किसको बोला जाता है बताइए, फटाफट से बता दीजिए, बता दीजिए। तो इसका नाम क्या है, लेक बैकाल, ठीक है। पेंगोंगसो नहीं, लेक नाइसा नहीं, लेक बलकश नहीं। तो प्लीज याद रखिएगा लेक बैकाल कहां पर है, ये आपके अगर देखा जाए रशिया के अंदर में साइबेरियन रीजन है, ये सबसे largest by fresh water lake है ये बाय वॉल्यूम, ठीक है, और डीपेस्ट है, ठीक है, याद रखिएगा। लेक मालावी, जिसको अभी क्या लेक नाइसा के नाम से जाना जाता है, जो तंजानिया, मालावी और मोजा, ये जो कंट्रीज हैं कहां पर, आपके अफ्रीकन कंट्रीज वहां पर, ठीक है। लेक बलकश कहां पर है दोस्तों, कजाकिस्तान के अंदर में, और पेंगोंग सो कहां पर है, आपके लद्दाख के अंदर में, ठीक है, क्लियर है। चलें next question, Incheon strategy was seen in news, किससे रिलेटेड है? हिंदू न्यूज़पेपर का डायरेक्ट क्वेश्चन है। इंश्योन स्ट्रेटेजी डायरेक्टली न्यूज में मेंशन थी हिंदू न्यूज़पेपर के अंदर में, बताइए ये क्वेश्चन किससे रिलेटेड है, ठीक है, बता दीजिए। तो इंश्योन किससे रिलेटेड है मेरे प्यारे दोस्तों, राइट्स ऑफ डिसेबल पर्सन, जिनको हम दिव्यांगजन बोलते हैं, उनसे रिलेटेड ये स्ट्रेटेजी है। उनके, उनके लिए कैसे एक्सेसिबल बनाई जाए सारी चीजों को, उनके लिए कैसे सुविधाजनक बनाई जाए चीजें, उसके लिए है इंश्योरेंस स्ट्रेटेजी, प्लीज याद रखिएगा, ठीक है। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेंगे, insurance strategy recently seen in news किससे रिलेटेड, तो आपको ये पता होना चाहिए किससे रिलेटेड है, आपके, अ, पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज के कारण में साथ में, ठीक है, क्लियर है। बाकी इसकी जो और एक्सप्लेनेशन है वो सारी आपको यहां पर मिली जाएगी। पद्म स्वामी टेम्पल, सबसे अमीर सबसे पैसे वाला टेम्पल जिसको हम बोलते हैं, पद्म स्वामी टेम्पल कहां पर है दोस्तों? केरला में, तमिलनाडु में, आंध्र प्रदेश में, तेलंगाना में। केरला में, तमिलनाडु में, आंध्र प्रदेश में, तेलंगाना में। कहां पे है पद्म स्वामी टेम्पल? आपके केरल के अंदर में है। इसकी तस्वीर देख लीजिए, ठीक है, प्लीज याद रखिएगा, चेरा स्टाइल के अंदर बना हुआ है, ठीक है। कहां पर है? आपके केरल के अंदर में, ठीक है, क्लियर है। चले आगे बढ़े।
Anna Yuttu ritual, Hindu newspaper और पीआईबी। अन्ना युत्तु रिचुअल जहां के अंदर में क्या किया जाता है, एलिफेंट्स को, एलिफेंट को क्या किया जाता है, खिलाया जाता है, भोजन कराया जाता है, खिलाई जाती है सारी चीजें, feeding of elephants, Anna Yuttu ritual. ठीक है दोस्त, 1919 के अंदर में क्लैम्सफोर्ड एक्ट आया था, 1918 के अंदर में क्लैम्सफोर्ड रिपोर्ट आई थी, याद रख लेना इस चीज को। कई बार बोलता चुका हूं मैं कि 1918 के अंदर में उसको कई बार अगस्त रिपोर्ट भी बोल दिया जाता है। एक अगस्त ऑफर होता है, एक अगस्त रिपोर्ट होती है, उस चीज को याद रखिए, उसके आधार पे ये क्लैम्सफोर्ड एक्ट आया था। तो ये कहां पर है अन्ना युत्तु रिचुअल, कहां पर? केरल के अंदर में दोस्तों, प्लीज याद रखिए, कहां पर? केरल के अंदर में। अन्ना युत्तु जिसको गज पूजा, फीडिंग ऑफ एलिफेंट्स, ये भी नाम से जाना जाता है। यहां पर क्या किया जाता है, फर्स्ट डे जो होता है कैलेंडर, मलयालम कैलेंडर का, वहां पर इनको क्या किया जाता है, वहां पर खिलाया जाता है, किसको? एलिफेंट्स को। ठीक है, क्लियर है? ठीक है, क्लियर है। अगला क्वेश्चन मिनिमम सपोर्ट प्राइस से रिलेटेड, एमएसपी से रिलेटेड क्वेश्चन है आपके सामने। एमएसपी न्यूज में है भाई, न्यूज में है तो ये प्रश्न भी आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। एमएसपी से रिलेटेड, एमएसपी से रिलेटेड क्वेश्चन आपके सामने है। The commission of agriculture cost and prices ये रिकमेंड करते हैं एमएसपी को 22 क्रॉप्स के ऊपर में। देखिए देखिए वैसे तो 23 है, लेकिन 22 के लिए हम यूज करते हैं वर्ड क्या, एमएसपी, और एक शुगर केन के लिए वर्ड यूज क्या करते हैं हम, आपका fair and remunerative price sugar cane के लिए, प्लीज याद रखिएगा। जो सीएसीपी है वो एक अटैच्ड ऑफिस है किसके अंडर में, एग्रीकल्चर एंड फार्मर वेलफेयर के अंडर में। और एक भावांतर भुगतान योजना है जो कि इसके द्वारा उत्तर प्रदेश सरकार ने लॉन्च करी है। ठीक है, समझिए एमएसपी क्या होता है। एमएसपी वो रेट हो गया जिसके ऊपर में गवर्नमेंट क्या करती है, परचेस करती है, कहां से, फार्मर से चीजों को परचेस करती है। अब मान के चलिए अभी रिसेंटली क्या हुआ, आप सभी के सभी इस चीज को जानते होंगे कि नीति आयोग की एक रिपोर्ट आई, उन्होंने बोला हम इसका एक ऑल्टरनेटिव मैकेनिज्म देख सकते हैं जहां पर हम क्या करें, एमएसपी अनाउंस ना करें, मतलब एमएसपी हमने अनाउंस कर दिया लेकिन हम प्रोक्योर ना करें और मार्केट के अंदर में किसान को हम सामान बेचने दें। मान के चलिए हमने एमएसपी अनाउंस कर दिया हजार रुपए और मार्केट के अंदर में एवरेज प्राइस चल रहा है नौ सौ रुपए, ठीक है, तो वो क्या करे, किसान मार्केट के अंदर बेच दे, बचा कितना, सौ रुपए बचा। तो इस डेफिशिएंसी को क्या किया जाए, हम पे कर देंगे, ये नीति आयोग के उन्होंने कहा। तो ये भावांतर भुगतान योजना वैसी स्कीम है, लेकिन ये कहां पर है, एमपी के अंदर में, मध्य प्रदेश के अंदर में शुरू की गई है, प्लीज याद रखिएगा। तो वन एंड टू क्या है, करेक्ट है, इसका वन एंड टू क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। तो एमएसपी क्या होता है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, वो ऐसा प्राइस जहां पर सरकार क्या करती है, इस मिनिमम रेट के ऊपर में क्या करती है, परचेस करती है, किससे, किसानों से। उसको फिर प्रोक्योर करते हैं, उसको फिर स्टोर करते हैं, फिर उसको क्या करते हैं, कई बार जो आपने देखा होगा पीडीएस सिस्टम वगैरह सारी चीजों के अंदर में क्या किया जाता है, उनको बेचा भी जाता है और फ्री में भी दिया जाता है। तो प्लीज याद रखिएगा, commission for agriculture cost and prices CACP, ये क्या करता है, सजेस्ट करते हैं। डिसाइड कौन करता है, अनाउंस कौन करता है, cabinet committee on economic affairs CCEA।
ठीक है, क्लियर है? चलें आगे बढ़ते हैं फटाफट से। भावांतर भुगतान योजना, मध्य प्रदेश की योजना। अगला क्वेश्चन, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन 2022 का ऑलरेडी पूछा हुआ क्वेश्चन, बहुत शानदार क्वेश्चन। देखिए आते हैं ना क्वेश्चन, मैंने अभी आपको कई सारे क्वेश्चन ऐसे करा रहा हूं जो स्टेट के साथ कौन शेयर कर रहा है, कंट्री के साथ कौन शेयर कर रहा है। ये देखिए क्वेश्चन 2022 के अंदर ऑलरेडी आ चुका है कि अफगानिस्तान के साथ कौन सी कंट्रीज बॉर्डर शेयर नहीं करती हैं या फिर करती हैं, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो कौन कौन करते हैं? क्या अजरबैजान करता है, किर्गिस्तान करता है, ताजिकिस्तान करता है, तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान। तो याद रखिएगा ये तीनों के तीनों करते हैं, तीन चार पांच, किर्गिस्तान अजरबैजान नहीं करते। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। क्या हो जाएगा? सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो याद रख लीजिएगा, ये देख लीजिए सी इसका करेक्ट आंसर हो गया। ठीक है, क्यूबिट 2022 का क्वेश्चन किससे रिलेटेड? बहुत इजी क्वेश्चन, क्वांटम कंप्यूटिंग से रिलेटेड है, क्वांटम कंप्यूटिंग से रिलेटेड है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन 2022 का क्वांटम कंप्यूटिंग से रिलेटेड है क्यूबिट। तो साइंटिफिक जो टर्मिनोलॉजी होती है ऐसे क्वेश्चन भी कई बार आपसे पूछे जाएंगे। ठीक है, क्लियर है। Namsai declaration was recently seen in news, किससे रिलेटेड है नामसाई डिक्लेरेशन? नामसाई डिक्लेरेशन किससे रिलेटेड है मेरे प्यारे दोस्तों? एलिफेंट कंजर्वेशन से रिलेटेड, ड्रग्स कंट्रोल से रिलेटेड, प्लास्टिक बैन से रिलेटेड, बॉर्डर डिस्प्यूट से रिलेटेड। किससे रिलेटेड है नामसाई? ठीक है, ठीक है, किससे रिलेटेड है? तो नामसाई डिक्लेरेशन आपके किससे रिलेटेड है? बॉर्डर डिस्प्यूट। इसके बीच में अरुणाचल प्रदेश और आसाम के बीच में जो बॉर्डर डिस्प्यूट था उसको सॉल्व करने के लिए क्या किया गया? नामसाई डिक्लेरेशन नाम की एक चीज क्या करी गई है, साइन की गई है। तो याद रखिएगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है? किसी को भी कोई डाउट? किसी को भी कोई डाउट? चलें फटाफट से आगे बढ़ते हैं अगले उस पर। अगला क्वेश्चन, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया चुनने के लिए कौन कौन से क्राइटेरिया होने चाहिए? एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को चुनने के लिए? तो he should have completed 25 years of age, he should be member of Lok Sabha, he should be a citizen of India. क्या होना चाहिए? इंडिया के जो क्या ना सिटीजन होने चाहिए, लोकसभा के मेंबर होने चाहिए और 25 साल की उम्र हो जानी चाहिए। तो प्लीज याद रखिएगा प्रेसिडेंट से रिलेटेड क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा ही आएगा, प्रेसिडेंट से रिलेटेड। तो क्या उनकी 25 साल उम्र होनी चाहिए? नहीं, 35 साल होनी चाहिए। क्या मेंबर होने चाहिए लोकसभा के? नहीं भाई, मेंबर नहीं होने चाहिए। He should be qualified to be member of Lok Sabha, should be qualified, member नहीं होने चाहिए, क्वालिफाइड होने चाहिए। तो ये भी क्या है, गलत है। सिटीजन होने चाहिए इंडिया के, जी हाँ, थ्री ओनली इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। थ्री ओनली इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है? थ्री ओनली इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये देखिए, he should be citizen of India, पैंतीस साल उम्र और क्या होना चाहिए, qualified to be member of Lok Sabha. ठीक है, पार्लियामेंट सेशन से रिलेटेड क्वेश्चन आपके सामने, पार्लियामेंट सेशन से रिलेटेड आपके सामने क्वेश्चन ये रहा कि constitution of India provides for parliament to meet for three sessions in a year. तीन सेशन मिलने के लिए पार्लियामेंट की बात करी जाती है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में। तो कॉन्स्टिट्यूशन ने क्या किया है, वन टेंथ स्ट्रेंथ को कोरम क्या किया के रूप में क्या किया है, फिक्स किया है। कोरम का मतलब क्या होता है दोस्तों? कोरम का मतलब ये होगा कि मिनिमम अटेंडेंस इतनी होनी चाहिए तभी लोकसभा की प्रोसीडिंग या राज्यसभा की प्रोसीडिंग्स को क्या हम शुरू कर सकते हैं, यानी कि मिनिमम नंबर्स इतने होने चाहिए। तो क्या कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में ये चीज फिक्स की गई है? तो या कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में नंबर ऑफ सेशंस ये डिसाइड किए गए हैं? नहीं दोस्तों, प्लीज ये वाली स्टेटमेंट गलत है, ये वाली स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में सिर्फ और सिर्फ ये बोला है कि एक सेशन के बीच में और दो सेशन के बीच में मैक्सिमम छह महीने का गैप हो सकता है। Number of sessions, names of session, ऐसा कुछ भी उन्होंने डिसाइड नहीं किया है, ना कुछ डिक्लेयर किया है। प्लीज याद रखिएगा, पार्लियामेंट सेशन अभी चल रहा है इसलिए एग्जाम के लिए क्या है, बहुत ज्यादा ये इंपॉर्टेंट है, तो ये गलत है। और याद रखिएगा, जी हाँ, टेन वन टेंथ लोकसभा का, वन टेंथ राज्यसभा का, इतनी मिनिमम अटेंडेंस होनी चाहिए तभी क्या किया जाएगा, उस सेशन को शुरू किया जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, टू ओनली इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो याद रखिएगा, सेशन ऑफ पार्लियामेंट कौन समन कौन करते हैं, आपके प्रेसिडेंट साहब। प्रोरोग कौन करते हैं, प्रेसिडेंट साहब। लेकिन कौन एडजर्न कौन करते हैं, स्पीकर करते हैं। प्लीज याद रखिएगा, ठीक है, क्लियर है। हमने कोई चीज फिक्स नहीं करी है कि कितने होने चाहिए, क्या होने चाहिए, बस ये फिक्स है कि दो सेशन के बीच में छह महीने से ज्यादा का गैप नहीं होना चाहिए, ठीक है, क्लियर है। चलिए, तो और कोरम क्या होता है, मिनिमम नंबर, जहां पर मेंबर्स क्या होते हैं, इतने मेंबर्स होने चाहिए प्रेजेंट। तो राज्यसभा और लोकसभा के अंदर, तो या अगर टेन पर वन टेंथ देखा जाए तो कितना हो गया, लोकसभा का 55 मेंबर, राज्यसभा का 25 मेंबर, प्लीज याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने जीएसटी काउंसिल से रिलेटेड। जीएसटी काउंसिल क्या है, न्यूज में है भाई, जीएसटी काउंसिल से रिलेटेड, तो ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। It is a joint forum centre and state, जहां पर किसके द्वारा सेटअप किया गया, प्राइम मिनिस्टर के द्वारा सेटअप किया गया, और ये home minister acts as chairperson of GST council. तो बताइए किसके द्वारा सेटअप किया गया? जी हाँ, जीएसटी काउंसिल हमारे यहाँ पर आर्टिकल 279 कैपिटल ए के तहत में एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है जिसको बनाया गया, जहां पर स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट एक साथ मिलते हैं, बैठते हैं और क्या करते हैं, एक साथ डिसीजन लेते हैं। क्या डिसीजन लेते हैं कि भैया किसके ऊपर में जीएसटी क्या होना चाहिए, क्या होना चाहिए, कैसे होना चाहिए, इस प्रोडक्ट को जीएसटी लगानी या नहीं लगानी, सारी चीजें वहां पर क्या कही जाती है, डिसीजन लिए जाते हैं। तो क्या वो सेटअप किसके द्वारा, प्राइम मिनिस्टर के द्वारा नहीं, किसके द्वारा, प्रेसिडेंट के द्वारा बनाई गई। तो क्या हो जाएगा इसका पहले स्टेटमेंट गलत। क्या होम मिनिस्टर इसके चेयरपर्सन होते हैं? नहीं, कौन होते हैं, यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर। तो क्या हो जाएगा, डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोनों की दोनों स्टेटमेंट क्या है, गलत है। फिर मैं बता रहा हूं, दोनों की दोनों स्टेटमेंट क्या है, गलत है। यहां पर क्या होगा, ये ज्वाइंट फॉर्म है, और किसके द्वारा, जहां पर किसको सेटअप किया जाता है, प्राइम मिनिस्टर के द्वारा नहीं, किसके द्वारा, प्रेसिडेंट के द्वारा किया जाता है, पहले स्टेटमेंट। दूसरा क्या है, यूनियन होम मिनिस्टर इसके चेयरपर्सन के रूप में क्या करते हैं, काम करते हैं, नहीं, इसके कौन, यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर काम करते हैं। तो ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट गलत। तो जी इसका क्या होगा, डी इसका करेक्ट आंसर होगा। वो शायद पीछे वाले स्लाइड का आंसर आ गया यहाँ पर, डी इसका करेक्ट आंसर होगा। तो याद रखिएगा जी, मैं करेक्ट कर दूंगा, पीडीएफ के अंदर मैं करेक्ट करके शेयर शेयर करूंगा। तो कब से, कौन से कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट से किया गया था इसको दोस्तों, प्लीज याद रखिएगा, इसको जब पास किया गया तो 101, एक सौ एकवें कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट से जीएसटी को लागू किया गया और उसी के अंदर में जीएसटी काउंसिल बनाने का क्या है, प्रोविजन है। और जीएसटी काउंसिल के अंदर में किसने बनाई, प्रेसिडेंट ने बनाई। जीएसटी काउंसिल के अंदर में कौन चेयरपर्सन होते हैं आपके, यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर। ठीक है, चलें आगे बढ़ते हैं। सबांग, इसको एक वेहल आइलैंड के नाम से भी जाना जाता है, कहां पर है सबांग आइलैंड, कहां पर है सबांग रीजन, कहां पर है सबांग आइलैंड, कहां पर है, कुछ भी करके पूछ सकते हैं। सबांग रीजन, सबांग आइलैंड कहां पर है, बताइए फटाफट से। सबांग आइलैंड, सबांग रीजन कहां पर है, कहां पर है, कहां पर है? तो प्लीज याद रखिए इंडोनेशिया के अंदर में। इंडोनेशिया के अंदर में स्पेसिफिकली यहां पर क्या है, इंडियन नेवी यहां पर क्या कर रही है, अपना एक बेस बना रही है सबांग आइलैंड के अंदर में, इसलिए क्या है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो याद रखिएगा डी इसका करेक्ट आंसर है। ये देखिए भारत चाइना के अगेंस्ट में, चाइना को काउंटर करने के लिए देखिए मले मंगोलिया में, जापान में, वियतनाम में, चांगी पोर्ट कहां पर है, सिंगापुर में, सबांग कहां पर है, इंडोनेशिया के अंदर में, अजम्पशन आइलैंड कहां पर, सेशल के अंदर में, दुकम पोर्ट कहां पर है, ईरान ओमान के अंदर में, चाबहार पोर्ट कहां पर है, ईरान के अंदर में। ठीक है, ओमान के अंदर में दुकम और ईरान के अंदर में चाबहार। प्लीज याद रखिएगा इंडिया क्या कर रहा है, डेवलप कर रहा है, सी पोर्ट डेवलप कर रहा है सबांग रीजन के अंदर में, जो अंडमान के पास में क्लोज कनेक्टिविटी के लिए सारी चीजें। ठीक है, तो डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, काफी समय से आरोप लगाया जा रहा है कि ये भैया ये क्या है, ये कोशिश की जा रही है एक तरीके से ये आर्म आर्मी के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। ठीक है, क्लियर। अगला क्वेश्चन, थांगता एक मार्शल आर्ट है। थांगता एक मार्शल आर्ट है, किससे रिलेटेड है? थांगता एक मार्शल आर्ट है, कहां से रिलेटेड है, कौन से स्टेट से रिलेटेड है? तो प्लीज याद रखिएगा थांगता किससे रिलेटेड है, आपके मणिपुर से रिलेटेड है। खेलो इंडिया प्रोग्राम के अंदर में थांगता हो गया, मलखम्ब हो गया, गतका, गतका कहां से रिलेटेड है, पंजाब से रिलेटेड है। इन सबको क्या किया गया, स्पोर्ट्स को इंक्लूड किया गया। तो थांगता एक मार्शल आर्ट है, कहां से, मणिपुर से रिलेटेड है। प्लीज याद रखिएगा मणिपुर के अंदर में थांग का मतलब होता है स्वॉर्ड और ता का मतलब होता है स्पीयर, प्लीज याद रखिएगा। ठीक है, और अनआर्म्ड, जिसके अंदर में आर्म्स का इस्तेमाल ना किया जाए तो उसको थांगता का उस वर्जन को क्या बोला जाता है, सरित सरक बोला जाता है। प्लीज याद रखिएगा, unarmed aspect of Thangta is known as the Sarit Sarak. ठीक है, क्लियर है। इसको क्या किया गया, खेलो इंडिया यूथ गेम्स के अंदर में इंक्लूड किया गया था। अगला क्वेश्चन, आप सभी ने आर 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 मूवी देखी होगी, आर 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 मूवी देखी ली होगी, उसमें जो रामचरण जो है ना, वो जिसमें वो पुलिस इंस्पेक्टर वाला जो रोल है वो इन्हीं से इंस्पायर्ड है। पूरा नहीं, आपको पता है मूवीज के अंदर में तड़का मसाला सारी चीजें लगाई जाती हैं, बट थोड़ी बहुत चीजें इंस्पायर्ड हैं सारी चीजें। तो क्या है, अल्लूरी सीताराम राजू जी से रिलेटेड है। Hindu newspaper, Indian Express, PIB, Twitter, हर जगह पे चीज मेंशन है, इसलिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो अल्लूरी सीताराम जी ने क्या किया था, रंपा जो रेबेलियन था उसको शुरू किया था। बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है, रंपा रेबेलियन उन्होंने शुरू किया था, पहले स्टेटमेंट बिल्कुल सही।
उनको मनियम विरुदु भी बोला जाता है, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। लाठी चार्ज जब लाला लाजपत राय जी के ऊपर में हुई थी तभी रंपा रेबेलियन शुरू किया गया था। अब आपको डिफरेंस अगर पता होगा रंपा रेबेलियन कब शुरू हुआ था और ये कब हुआ था। रंपा रेबेलियन अगर 1922 की आप बात कर रहे हो और ये कब हुआ था आपका लाठी चार्ज 1927 1928 के अंदर में जब साइमन कमीशन गो बैक के नारे लग रहे थे। तो ये स्टेटमेंट क्या है, गलत है। तो इसका करेक्ट आंसर वन एंड टू हो जाएगा, वन एंड टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आजादी के अमृत महोत्सव के तहत में हम क्या कर रहे हैं, जो लेजेंडरी फ्रीडम फाइटर्स है, जो अनसंग हीरोज हैं, उनको धीरे धीरे हम क्या कर रहे हैं, सबके सामने लेकर आ रहे हैं। तो एक रंपा रेबेलियन क्या हुआ था, किसके नाइनटीन नाइनटीन ट्वेंटी टू के अंदर में शुरू किया गया था, जिसके अंदर में वनम वन्यम वीरदु भी बोला जाता है, ठीक है। अल्लूरी सीताराम जी को प्लीज याद रखिएगा, ठीक है। क्लियर है, क्लियर है, ठीक है, क्लियर है। अगला क्वेश्चन जी ट्वेंटी समिट से related, easiest question, one of the easiest question, ठीक है, one of the easiest question. Rampa rebellion के बाद में अब ये क्वेश्चन कि seventeenth G twenty head of the state ये कहां पर होगा, बाली के अंदर में होगा, बिल्कुल सही बात है। जी ट्वेंटी ग्रुप जो ये क्या है, इसके अंदर में ट्वेंटी कंट्रीज हैं और साथ में एक यूरोपियन यूनियन भी रहता है, बिल्कुल सही बात है, दोनों की दोनों स्टेटमेंट सही है। सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो जी ट्वेंटी कंट्रीज के बारे में आपको क्या होना चाहिए, पता होना चाहिए, ठीक है, ठीक है, प्लीज याद रखिएगा। सी इसका करेक्ट आंसर है। ये क्या है, एक इनफॉर्मल ग्रुप है 19 कंट्रीज का और यूरोपियन यूनियन वगैरह, ठीक है। इसका कोई परमानेंट हेडक्वार्टर सेक्रेटेरिएट नहीं है। कौन कौन सी कंट्रीज हैं, ये सारी की सारी कंट्रीज याद रखिए। कहाँ पर होने वाला है, बाली इंडोनेशिया के अंदर में, ठीक है, क्लियर है, नवंबर के अंदर में होगा, ठीक है। चलें अगला क्वेश्चन, एंटी डिफेक्शन लॉ से रिलेटेड दोबारा क्वेश्चन आ गया, और ये क्या है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन 2022 का ही क्वेश्चन है। Law specifies that nominated legislature cannot join any political party within six months, यानी कि नॉमिनेटेड पर्सन छह महीने के अंदर किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन नहीं कर सकता, ये ये लॉ कहता है, anti defection law. The law does not provide any time frame within which presiding officer has to decide. मतलब जो स्पीकर हैं या सभी के सभी हैं, उनके ऊपर में कोई भी ऑब्लिगेशन नहीं है कि भैया इतने दिन के अंदर में आपको डिसीजन लेना ही पड़ेगा, ये ऐसा लॉ के अंदर में लिखा। बिल्कुल सही बात है, इसी का तो सबसे ज़्यादा मिसयूज किया जाता है, इसी को तो सबसे ज़्यादा रिफॉर्म करने की बात की जाती है कि स्पीकर या चेयरपर्सन के ऊपर में कोई ना कोई टाइम फ्रेम होना चाहिए। बिल्कुल सही बात है, लेकिन ये स्टेटमेंट गलत है। ऑलरेडी मैंने अभी आपको पूरा डिटेल में समझा दिया कि नॉमिनेटेड पर्सन के पास में छह महीने होते हैं कि आप विद इन सिक्स मंथ तो किसी को भी ज्वाइन कर सकते हो, आप एंटी डिफेक्शन नहीं लगेगा, लेकिन छह महीने के बाद अगर आप किसी और पार्टी को ज्वाइन करते हो तो आप क्या हो जाए, डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है। तो एंटी डिफेक्शन लॉ ऑलरेडी आपको सारी की सारी चीजें मैं बता ही चुका हूं, बहुत डिटेल में समझा चुका हूं। लेवांत रीजन exam के अंदर में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में ऑलरेडी आ चुका है। लेवांत रीजन किससे रिलेटेड है? लेवांत रीजन किससे रिलेटेड है? फटाफट से बता दीजिए। लेवांत रीजन किससे रिलेटेड है दोस्तों? Region along the eastern Mediterranean shore, फिर ये आपके North African region, Persian Gulf, Mediterranean Sea से रिलेटेड। बताइए फटाफट लेवांत रीजन, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? मेडिटेरियन शोर्स के पास में, जहां पर ईस्टर्न मेडिटेरियन एरिया, ये देखिए ईस्टर्न मेडिटेरियन एरिया, ठीक है, इसको बोलते हैं लेवांत रीजन बोला जाता है, ठीक, ऑलरेडी क्वेश्चन में आ चुका। अभी रिसेंटली दोस्तों national institutional ranking framework NIRF ये रिलीज किया गया है। किसके द्वारा रिलीज किया गया? आईआईटी मद्रास, आईआईएससी बैंगलोर वगैरह सारे के सारे न्यूज़ में थे उस समय पर, बहुत सारे लोगों ने स्टोरी स्टेटस भी डाला था। बताइए किसके द्वारा रिलीज किया गया? नीति आयोग के द्वारा, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा, आपके मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा, ministry of women and child development के द्वारा, किसके द्वारा रिलीज किया गया? तो याद रखिएगा किसके द्वारा किया गया है, किसके द्वारा किया गया? मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा किया गया है, नीति आयोग के द्वारा नहीं किया गया, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा किया गया। सबसे टॉप पर कौन है? इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मद्रास ने टॉप किया है, उसके बाद में आईआईएससी बैंगलोर है, फिर उसके बाद आईआईटी बॉम्बे है। प्लीज याद रखिए किसने रिलीज किया? मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने रिलीज किया, ठीक है, क्लियर है, क्लियर है। अगला SCO, Shanghai cooperation organisation, news में काफी समय से बना हुआ है। शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन काफी समय से न्यूज में बना हुआ है। तो ये इसकी ऑफिशियल लैंग्वेज क्या है एससीओ की? रशियन है, चाइनीज है, हिंदी है। इंडिया और पाकिस्तान ने इसको क्या किया था? 2017 में ज्वाइन किया था। इसके अंदर में एट मेंबर्स हैं, India, Kazakhstan, China, Kyrgyzstan, Pakistan, Russia, Tajikistan, Turkmenistan. बताइए फटाफट से। एससीओ जब बना था दोस्तों, ये इसलिए बना था कि जब यूएसएसआर का ब्रेकडाउन हुआ, तो यूएसएसआर के ब्रेकडाउन होने के बाद में कि ये रीजन्स जो हैं सेंट्रल एशियन रीजन वाले, इनको कैसे कंट्रोल में रखा जाए, कैसे इनके अंदर में सारी चीज़ें डेवलपमेंट भी हो, प्लस में ज़्यादा क्लोज रिलेशन बनाकर रखे जाए। तो बताइए क्या आंसर होगा? तो क्या इसकी लैंग्वेज रशियन, चाइनीज और हिंदी है? नहीं, हिंदी नहीं है, इसकी ऑफिशियल लैंग्वेज सिर्फ रशियन और चाइनीज है। तो ये स्टेटमेंट गलत हो गई। इंडिया और पाकिस्तान ने इसको 2017 में ज्वाइन किया था, बिल्कुल सही बात है। अभी ईरान की ज्वाइन करने की बात चल रही है, सभी आप जानते ही होंगे। तो ये क्या है? बिल्कुल सही बात है, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। एससीओ के अंदर में आठ मेंबर है, यहां तक तो बिल्कुल सही है, लेकिन इसका तुर्कमेनिस्तान इसका मेंबर नहीं है, प्लीज याद रखिए। तो ये स्टेटमेंट गलत है। तो आपसे पूछा क्या है? नॉट करेक्ट, कौन से स्टेटमेंट सही नहीं है? कौन सी स्टेटमेंट सही नहीं है मेरे दोस्तों? तो कौन सी स्टेटमेंट सही नहीं है? One and three, C, one and three statement क्या है? सही नहीं है। यूपीएससी देखो यही घुमाता है आपको, not correct, incorrect, which is correct, ऐसे करके क्वेश्चन करेगा। तो आपके आते हुए क्वेश्चन ऐसे ही गलत होते हैं। कहते हैं ना, कई बार आपने सुना होगा सीनियर से कहते हुए कि भैया आते हुए क्वेश्चन गलत हो गए, तो इसी के कारण होते हैं। तो एससीओ जो है 2001 में बना शंघाई को चाइना के अंदर में, इसका याद रखिएगा, इसका फाइव मैकेनिज्म के थ्रू। और कौन कौन सी कंट्रीज है इसके अंदर में? Kazakhstan, China, Kyrgyzstan, Russia, Tajikistan, Uzbekistan, India, Pakistan. ठीक है, क्लियर है, क्लियर है।
चलें, Vinnytsia, Vinnytsia recently seen in news, ये सिटी कहां पर सिचुएटेड है बताइए? विनित्सिया, क्योंकि ऐसे रीजन अगर न्यूज़ में आते रहेंगे तो आपको पता है रीजन स्पेसिफिक क्वेश्चन तो पूछे जा सकते हैं, रीजन स्पेसिफिक क्वेश्चन तो पूछे जा सकते हैं, ठीक है भाई। मुझे एक बात बताओ कि एटलीस्ट इतने देर से हम इस सेशन को चला रहे हैं तो एटलीस्ट हज़ार लाइक तो पहुंच ही सकते थे। अब अब मैं भी वैसे ही करूं कि मुझे हज़ार लाइक चाहिए, हज़ार लाइक, वैसे तो ये मुझे समझ नहीं आता, लोग देखते हैं लेकिन उसके बाद लाइक नहीं करते अगर सेशन पसंद आता है। तो विनिसिया कहाँ पर है दोस्तों? यूक्रेन के अंदर में। इस पर क्या किया था? हमला किया था। किसने किया था? आपके रशिया ने हमला किया। दरअसल आप सबके सब घूमते रह जाओगे दूसरे रीजन्स के अंदर में, लेकिन आपसे वो ऐसे वाले रीजन्स पूछ लेंगे। आप सबके सब खारकीव पढ़ के चले जाओगे, कीव पढ़ के चले जाओगे, लीव पढ़ के चले के जाओगे, खारसोन पढ़ के चले जाओगे, क्रीमिया पढ़ के, लेकिन यहाँ पर क्या है? विनिसिया, ये रहा, ठीक है, क्लियर है। तो क्या है? यूक्रेन के अंदर में, ठीक है, क्लियर है, यूक्रेन, डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन वाइस प्रेसिडेंट से रिलेटेड, वाइस प्रेसिडेंट से रिलेटेड क्वेश्चन है। The vice president is directly elected by the people, indirectly नहीं, डायरेक्टली इलेक्टेड है। इसके अंदर में इलेक्टोरल कोलाज होता है। इलेक्टोरल कोलाज के अंदर में आपके कौन कौन भाग लेते हैं? लोकसभा और राज्यसभा के मेंबर्स भाग लेते हैं। बताइए फटाफट। मैं आपको एक छोटी सी बात बताऊं, प्रेसिडेंट साहब को डायरेक्टली इलेक्ट नहीं किया जाता, एक इलेक्टोरल कोलाज के द्वारा उनको इलेक्ट किया जाता है। उसके अंदर में कौन कौन है? सिर्फ और सिर्फ elected members of Rajya Sabha and Lok Sabha. इस वर्ड का मतलब क्या है? यानी कि नॉमिनेटेड मेंबर्स इलेक्शन के अंदर भाग नहीं लेते। ऐसे ही elected members of legislative assembly यानी कि विधानसभा, ठीक है, प्लीज याद रखिएगा। जब वाइस प्रेसिडेंट की, की बात की जाती है उनका भी क्या होता है? इलेक्टोरल कोलाज होता है, यानी कि वो भी क्या है? इनडायरेक्टली इलेक्टेड है, पहली बात। और उसके अंदर में कौन कौन भाग लेते हैं? आपके ऑल मेंबर्स, चाहे वो इलेक्टेड है या फिर वो नॉमिनेटेड है, कहां के? राज्यसभा और लोकसभा के, ठीक है, प्लीज याद रखिएगा, ठीक है। और साथ में और वहां पर आपके लेजिस्लेटिव असेंबली का कोई रूल नहीं होता। तो ये क्या है? क्या वो डायरेक्टली इलेक्टेड है? नहीं, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, टू ओनली इसका करेक्ट हो जाएगा, टू ओनली इसका क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा, बी, ठीक है, क्लियर है। तो ये हो जाएगा वाइस प्रेसिडेंट से रिलेटेड, सब पढ़ लेना। अगला क्वेश्चन, पोदू, पोडू, पोदू किससे रिलेटेड है? अभी रिसेंटली ये न्यूज में था, तो किससे रिलेटेड है? पोडू किससे रिलेटेड है? क्या है ये पोडू? पोडू क्या है? Podu recently seen in news, किससे रिलेटेड है? किससे रिलेटेड है पोडू? क्या ट्राइब है, एंडेमिक फ्रॉग है, शिफ्टिंग कल्टीवेशन है, डैम है भूटान के अंदर में, क्या है ये? आखिर पोडू है क्या? ठीक है, प्लीज याद रखिएगा, ये क्या है? एक शिफ्टिंग कल्टीवेशन है। हिंदू न्यूज़पेपर में डायरेक्टली ये मेंशन था और आपके पीआईबी के अंदर मेंशन था। देखिए यूपीएससी के अंदर आप देखिए जुलाई के अंदर से कितने क्वेश्चंस हम बना सकते हैं, कितने क्वेश्चंस हम बना सकते हैं, कितने क्वेश्चंस।
सी कैसे होगा? The vice president is directly elected. Directly elected थे क्या? डायरेक्टली इलेक्टेड है क्या? नहीं, ये गलत। तो इसका करेक्ट आंसर टू ओनली। और इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? शिफ्टिंग कल्टीवेशन, पोडू। ठीक है, क्लियर है? पोडू क्या है? Shifting cultivation. अगला क्वेश्चन, कहां पर है ये आपके मना, कहां पर? आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और तेलंगाना में क्या किया जाता है? प्रैक्टिस किया जाता है। सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, पोडू, शिफ्टिंग कल्टीवेशन। अगला क्वेश्चन है, ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स ये किसके द्वारा रिलीज किया जाता है? Global gender gap index, World Bank, World Economic Forum, UNDP, OECD, किसके द्वारा? तो प्लीज याद रखिएगा, this is very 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 important. World Economic Forum के द्वारा, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा इसको रिलीज किया जाता है, प्लीज याद रखिएगा। और भारत की जो रैंकिंग आई है 135वां नंबर है 146 कंट्रीज के अंदर में, सोचिए। और कौन कौन से के अंदर में एनालाइज किया जाता है? पॉलिटिकल एम्पावरमेंट है या नहीं है, हेल्थ और उसमें सर्वाइवल है या नहीं है, आपके इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी है या नहीं है, और आपके एजुकेशनल अटेनमेंट है या नहीं है, इस बेसिस पर इसको एनालाइज किया जाता है। किसके द्वारा? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा। ठीक है, प्लीज याद रखिएगा। अभी रैंक क्या है? 135 आई है आपके 146 कंट्रीज में से। ठीक है, ठीक है, क्लियर। चलें next question, next question MNREGA से रिलेटेड। भाई न्यूज में है, न्यूज में भाई साहब मनरेगा जी न्यूज में है बहुत ज्यादा। ठीक है, मनरेगा जी न्यूज के अंदर में है, फटाफट से इनका भी आंसर बता दीजिए। तो मनरेगा क्या है? 2007 में शुरू किया गया, वर्ल्ड का सबसे one of the largest employment programme है, पहली स्टेटमेंट। दूसरी स्टेटमेंट ये कहती है कि क्या नाम है, प्राइमरी ऑब्जेक्टिव ये है इस स्कीम का कि इसमें रूरल एरिया में 100 डेज का काम प्रोवाइड किया जाए स्किल्ड वर्कर्स को मैनुअल वर्क के लिए। ठीक है, बताइए फटाफट बताइए। ठीक है जी शंभू जी, अगली बार से कोशिश करेंगे क्वेश्चन नंबर डालेंगे। तो बहुत चीज़ें मैनेज करनी पड़ती हैं। अब पिछले एक घंटा चालीस मिनट आप बैठकर मोबाइल कर रहे हैं, मैं एक घंटे चालीस मिनट से कॉन्टिन्यूस बोल रहा हूँ, कॉन्टिन्यूस कर रहे हैं। ठीक है, ठीक है, करेंगे, नंबर्स डालेंगे, नंबर भी डालना शुरू कर देंगे क्वेश्चन के अंदर में, but appreciation first comes rather than criticism. तो मनरेगा स्कीम क्या 2005 में आई थी दोस्तों? मनरेगा स्कीम है क्या, इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में पढ़ लो। मनरेगा स्कीम एक्चुअली में दोस्तों ये है कि ग्रामीण क्षेत्रों में बहुत सारे लोग ग्रामीण क्षेत्रों को छोड़कर क्या है, शहरों की तरफ जा रहे थे, तो कैसे उनको उस एरिया में रोका जाए, तो उसके लिए 2005 में स्कीम शुरू की गई, जिसके अंदर 100 डेज का काम दिया गया, लेकिन स्किल्ड वर्कर नहीं, अनस्किल्ड वर्कर को दिया जाएगा, हाँ, गारंटीड 100 डेज का। तो वन एंड टू दोनों की दोनों स्टेटमेंट क्या है, गलत है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी।
डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, मनरेगा, ठीक है। चलें next scheme, the department of consumer affairs ने क्या किया है, लॉन्च किया है एक जागृति नाम का एक मैस्कॉट, जो क्या करेगा, अवेयरनेस फैलाएगा कंज्यूमर राइट्स के बारे में, ठीक है, कंज्यूमर राइट्स के बारे में, पहली बात। दूसरा क्या है, जागृति जो मैस्कॉट होगा वो जागो ग्राहक जागो वाला जो कैंपेन होता है मीडिया के अंदर में, उनके साथ में उसको शो किया जाएगा, ठीक है। बताइए फटाफट से बताइए, बता दीजिए इसका। ये पीआईबी का मुझे अभी भी ध्यान है, पीआईबी से रिलेटेड न्यूज़ थी उस टाइम काफ़ी ज़्यादा, जागृति मैस्कॉट, तो प्लीज़ याद रखिएगा। जी हाँ, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। जागृति मैस्कॉट किसके द्वारा, कंज्यूमर अफेयर्स के द्वारा लॉन्च किया गया, और ये क्या है, जागृति मैस्कॉट जागो ग्राहक जाग के साथ होगा। सी इसका करेक्ट आंसर होगा, both statements are correct, C state, ठीक है, क्लियर है। तो याद रखिए सी जागृति मैस्कॉट, ये देखिए उधर देखिए जागृति मैस्कॉट, जागो ग्राहक जागो के साथ में कैंपेन के अंदर हर जगह पे इसको शो किया जाएगा, ठीक है। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन, नेशनल लेवल पर अगर देखा जाए, ये भी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। नेशनल लेवल पर अगर देखा जाए तो scheduled tribes and other traditional forest जो ड्वेलर्स राइट्स हैं, अभी भी देखो F R A forest rights act पिछले तीन दिन से मैं आपको करा रहा हूं हिंदू न्यूज़पेपर के एनालिसिस में रोज सुबह सात बजे, उससे रिलेटेड है। तो बताइए कौन इंप्लीमेंट करता है फॉरेस्ट राइट एक्ट से रिलेटेड, कौन इंप्लीमेंट कर रहा है, ठीक है, ठीक है, बताइए, ठीक है, बताइए, ठीक है। तो प्लीज याद रखिएगा इसको कौन करता है, मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स। आपके मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट नहीं, मिनिस्ट्री ऑफ पंचायत नहीं, मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट नहीं, मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स, ठीक है, ठीक है, क्लियर है। नोडल एजेंसी जो इंप्लीमेंटेशन को इंश्योर करते हैं, ठीक है, क्लियर है, डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, इंडियन पॉलिटी के अंदर में अगर देखा जाए तो कौन सा एसेंशियल फीचर है किस चीज का जो ये बताता है कि हमारे यहाँ पर फेडरल कैरेक्टर है, फेडरलिज्म की बात करता है, फेडरलिज्म की बात करता है, ये बताइए फटाफट। तो बताइए, independence of judiciary, union legislature, union cabinet, fundamental right, नहीं। इंडी आप प्लीज याद रखिएगा फेडरल कैरेक्टर से रिलेटेड नेक्स्ट स्लाइड में चार या पांच पॉइंट है, उनको नोट डाउन कर लीजिए। इसका करेक्ट आंसर है ए। ये चार पांच पॉइंट याद कर लीजिए कि क्लियर डिवीजन होना चाहिए पावर। अच्छा, फेडरलिज्म का मतलब क्या होता है? फेडरलिज्म का मतलब ये होगा कि एक एरिया के अंदर में या एक जगह पर दो सरकारें, यानी कि दो पावर का डिवीजन करना, जैसे सेंटर और स्टेट के बीच में पावर का डिवीजन करना, तो क्लियर कट होना चाहिए, इंडिपेंडेंट जुडिशरी होनी चाहिए, बाइकैमरल लेजिस्लेचर होना चाहिए, डुअल गवर्नमेंट होना चाहिए, सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, ये सारी चीजें क्या है, कैरेक्टरिस्टिक है फेडरलिज्म के, प्लीज याद रखिएगा, ठीक है। लेकिन हम क्वासी फेडरल हैं क्योंकि हमारे यहाँ पर जो फेडरलिज्म है थोड़ा सा टिल्टेड है किसकी तरफ है, सेंट्रल की तरफ में, ठीक है, सेंट्रल एजेंसी की तरफ, ठीक है। तो ये प्लीज याद रखिएगा। तो ये क्वेश्चन अब आ गया क्वेश्चन, डायरेक्टरेट ऑफ एनफोर्समेंट, ये क्या स्पेशलाइज्ड फाइनेंशियल इन्वेस्टिगेशन है जो department of revenue home affairs के अंडर में आता है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर में। सीबीआई जो है वो संथानम कमेटी की रिकमेंडेशंस के ऊपर में क्या किया गया था, एस्टेब्लिश किया गया था।
बताइए, इसका आंसर दीजिए, कौन सी स्टेटमेंट सही है? तो डायरेक्टरेट ऑफ एनफोर्समेंट यानी कि ईडी बहुत ज्यादा न्यूज न्यूज में है ना, बहुत ज्यादा न्यूज के अंदर में है, जहां पर ये देखा जा रहा है कि रेड पड़ रही है, सारी चीजें कर रही हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा, प्लीज याद रखिएगा इस चीज को कि ये किसके अंडर में आता है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर में नहीं आता, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर में आता है, प्लीज याद रखिएगा। तो ये पहले स्टेटमेंट गलत है। और संथानम कमेटी की रिकमेंडेशन की वजह से, क्योंकि संथानम कमेटी बनी थी कि भारत के अंदर में करप्शन को कैसे रोका जाए, उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ चौंसठ के अंदर में इन्होंने क्या किया थी, अपनी रिकमेंडेशन दी थी। और सीबीआई जो है वो स्टैट्यूटरी बॉडी नहीं है, प्लीज याद रखिएगा, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर में भी नहीं आता, प्लीज याद रखिएगा। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। सेकंड स्टेटमेंट सही है कि ये सीबीआई जो है रिकमेंडेशन बनी थी किसके, संथानम कमेटी की। टू ओनली इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, टू ओनली इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सीबीआई जो है उन्नीस सौ तिरसठ में बना था एक रेजोल्यूशन के द्वारा। पहले रेजोल्यूशन किसके अंडर में था, मिनिस्टर ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा, बाद में इसको ट्रांसफर कर दिया गया किसके अंडर में, डीओपीटी के अंडर। प्लीज याद रखिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्लियर है, क्लियर है संथानम कमेटी। अगला क्या है, आईयूसीएन स्टेटस क्या है, बटरफ्लाई, मोनार्क बटरफ्लाई का आईयूसीएन स्टेटस क्या है, कौन सी, अमेरिका वाली, याद करो अभी रिसेंटली प्रैक्टिस करा हमने, सबसे रिसेंटली प्रैक्टिस करी हमने। क्या है, क्या है आईयूसीएन स्टेटस, क्या हो जाएगा इसका, एंडेंजर्ड है, आपको पता है माइग्रेटरी बर्ड है। क्या है इसका आंसर, बी, एंडेंजर्ड है, माइग्रेटरी बर्ड है जो माइग्रेट करती है। सबसे ज्यादा क्या मिल्क वीड नाम के एक प्लांट के ऊपर में ये क्या करते हैं, सिर्फ और सिर्फ वहीं पर ही क्या करते हैं, वो चीज करते हैं, आ, क्या नाम है, ब्रीड करते हैं, ठीक है, प्लीज याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन फाइनेंस कमीशन से रिलेटेड। द फाइनेंस कमीशन क्या है, एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है जो डिटरमाइन करता है कि जो टैक्स है, जो पैसा आया है सेंटर के पास में, उसको कैसे किया जाए, कैसे किया जाए, आ, आ, क्या नाम है, ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायत के पास में ये पावर है कि क्या नाम है वो आइडेंटिफाई करें, समझिए इस चीज को, ये आइडेंटिफाई करना कि हाँ ये जो ड्वेलर है ये यहां पर बिलोंग करता है या नहीं करता, ये ग्राम पंचायत है, लेकिन उसको नोडल एजेंसी कौन सी है, नोडल मिनिस्ट्री कौन सी है जो ये देखेगी इंप्लीमेंटेशन हो रहा है नहीं हो रहा, वो ट्राइबल अफेयर्स थी, ठीक है। तो मिनिस्ट्री फाइनेंशियल कमीशन बिल्कुल सही बात है, आर्टिकल 280 के तहत बना है, बिल्कुल सही बात है। और N K Singh fifteen finance commission के क्या थे, चेयरमैन थे, बिल्कुल सही बात है। तीनों की तीनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। तो फाइनेंस कमीशन क्या सजेशन देता है, मान के चलिए अगर सौ रुपए किसी के पास सेंटर के पास आ रहे हैं तो उसमें से कितना पैसा स्टेट्स के पास जाना चाहिए, फिर स्टेट्स के बीच में कितना पैसा आपस में डिवाइड होना चाहिए। तो ये एक इंपॉर्टेंट रिकमेंडेशन याद रखिएगा कि फोर्टीन फाइनेंस कमीशन ने क्या किया था, 32 से शेयर को इंक्रीज किया 41, और फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन ने 41 से 42 से डिक्रीज कर दिया कितना, 41। प्लीज याद रखिएगा, डी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी 280 के तहत, और एन के सिंह इसके क्या थे, चेयरमैन थे, ठीक है, क्लियर है।
ठीक है, क्लियर है, डी इसका करेक्ट आंसर होगा। गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल से रिलेटेड आपके सामने क्वेश्चन है। गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल से रिलेटेड आपके सामने क्वेश्चन है कि कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। और ये क्या है, गल्फ जो एस्टेब्लिश किया गया था 1981 के अंदर में, इसके अंदर में कौन कौन है, बहरीन है, कुवैत है, ओमान है, कतर है, सऊदी अरेबिया, यमन और यूएई है। और इसका जो सेक्रेटेरिएट है कहां पर, रियाद के अंदर में है, सऊदी अरेबिया के अंदर में। बताइए तो क्या रियाद के अंदर में है, सऊदी अरेबिया के अंदर में? बिल्कुल सही बात है, रियाद सऊदी अरेबिया के अंदर में है। लेकिन एक चीज जरूर याद रखना कि इसके जो क्या है, आपके जो मेंबर हैं उसके अंदर में यमन इसका मेंबर नहीं है, यमन इसका मेंबर नहीं है। प्लीज इस चीज को याद रखिएगा, क्योंकि ये जो कंट्री है, यमन जो कंट्री है, इसकी बॉर्डर आपके पर्शियन गल्फ के साथ में बॉर्डर टच नहीं होती, तो टू ओनली इसका करेक्ट हो जाएगा, प्लीज याद रखिएगा। तो गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल ये स्टैब्लिश किया गया था 1981 के अंदर में। इसके अंदर में बहरीन है, कुवैत है, ओमान है, कतर है, सऊदी अरेबिया है और यूएई है। प्लीज याद रखिएगा, ठीक है, प्लीज याद रखिए। रियाद के अंदर में ये देखिए, पर्शियन गल्फ के साथ में यमन अपनी बॉर्डर शेयर नहीं करता, इसलिए उसके अंदर में इंक्लूडेड नहीं है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, सितवे पोर्ट कहां पर लोकेटेड है? सितवे पोर्ट कहां पर लोकेटेड है? सितवे, सितवे पोर्ट कहां पर लोकेटेड है? सितवे पोर्ट मेरे प्यारे दोस्तों कहां पर लोकेटेड है? आपके म्यांमार के अंदर में है। हम क्या कर रहे हैं, एक मल्टी मॉडल कालादन प्रोजेक्ट बना रहे हैं और उसके अंदर में सितवे पोर्ट म्यांमार के अंदर में डेवलप किया जा रहा है। ये देखिए, दरअसल हम नॉर्थ ईस्ट के अंदर में मिजोरम, त्रिपुरा, यहाँ पर नागालैंड की तरफ में जाना चाह रहे हैं, तो हमें जाना कब पड़ता है, वैसे हम चिकन नेक के थ्रू जाते हैं। देखिए, इसे हम चिकन नेक कॉरिडोर बोलते हैं। मान के चलिए भारत को अपना सामान अगर शिफ्ट करना पड़ता है तो ये देखिए, ये इतना सा कॉरिडोर है, यहां से हमें सामान लेकर जाना पड़ता है और इस पूरे रीजन के अंदर में तो कनेक्टिविटी को इंक्रीज करने के लिए क्या किया गया है, यहां पर म्यांमार में पोर्ट बनाकर फिर यहां पर सामान को सप्लाई किया जाए। तो प्लीज याद रखिएगा, मल्टी मॉडल कालादन प्रोजेक्ट के तहत में सितवे पोर्ट कहां पर है, आपके म्यांमार के अंदर, कालादन रिवर वहीं पर ही है। ठीक है, क्लियर है। चले, सार्क से रिलेटेड ऑलरेडी क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से पता होगा। क्या उसका सेक्रेटेरिएट न्यू दिल्ली के अंदर में? नहीं, कहां पर है? नेपाल के अंदर में। क्या अभी रिसेंटली 2015 की समिट के अंदर में अफगानिस्तान ने ज्वाइन किया है क्या? अफगानिस्तान ने सार्क को अभी ज्वाइन किया? सार्क से रिलेटेड हिंदू न्यूज़पेपर के अंदर में आर्टिकल था नहीं दोस्तों, 2005 के अंदर में ज्वाइन किया था। 2000 उरी के बाद में तो बिल्कुल भी कोई मीटिंग ही नहीं हुई। तो प्लीज याद रखिए दोनों की दोनों स्टेटमेंट क्या है, गलत है। तो सार्क के बारे में भी याद रखिएगा, आपको पता ऑर्गेनाइजेशन से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन एनटीसीए, क्योंकि आपको पता है Kuno national park NTCA news में है, तो एनटीसीए किसके अंदर में आता है? Ministry of environment and climate change के अंडर में आता है। पहली बात, it was constituted under the 1972 इस एक्ट के अंदर में। बताइए दोनों में से क्या करेक्ट आंसर होगा। हाँ, किसी ने बहुत बहुत तगड़े एक फ्यूचर आईएएस थे जिनके अंदर में अभी उन्होंने आईएएस लगा लिया, फ्यूचर आईएएस, वो कह रहे हैं कि वो कर लेंगे।
क्या, क्या नाम है, क्विज करके। अरे भैया कर तो रहे हैं, तुम तो वो भी नहीं कर रहे भाई, तुम तो वो भी नहीं कर रहे। ये इतने बच्चे वो कर तो रहे हैं, क्वेश्चंस लगा तो रहे हैं, ठीक है। इसीलिए मैं आप सबको ये चीज़ समझाने की कोशिश करता हूँ कि जब आप इस लाइफ के अंदर में आगे बढ़ोगे तो बहुत सारे लोग आपको डिमोटिवेट करने के लिए आएंगे, ठीक। तो इसलिए उनको ध्यान नहीं देना, ये जो लोग कमेंट करते हैं इनको ध्यान नहीं देना अपने, ये आपको डिमोरलाइज करने के लिए आए, ये चाहते ही नहीं है कि आप निकालो, क्योंकि इनसे नहीं निकला, ठीक है। तो प्लीज याद रखिएगा, ठीक है। चलिए, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, बोथ स्टेटमेंट क्या है, करेक्ट है, प्लीज याद रखिएगा। एनटीसीए स्टैट्यूटरी बॉडी है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है, स्टैट्यूटरी बॉडी है, प्लीज याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन डीपीएसपी से related, easiest question, one of the easiest question क्या है? डीपीएसपी का कॉन्सेप्ट हमने कहां से लिया? आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन से लिया, पहली बात। पार्ट फोर हमारा डीपीएसपी से जिक्र करता है, कॉन्स्टिट्यूशन हमारा डीपीएसपी को क्या करता है, तीन कैटेगरी के अंदर में क्लासीफाई करता है। ये चीज कल भी मैंने बताई थी, आज भी बता देता हूं कि हमारा संविधान डीपीएसपी को क्लासीफाई नहीं करता है दोस्तों। हमारा संविधान सिर्फ और सिर्फ ये कहता है कि भैया यहां पर ये डीपीएसपी लिखे हुए हैं, बस। हमने उसको पढ़ा, उसके बेसिस पर हमने तीन कैटेगरी के अंदर में उसको क्लासीफाई किया, गांधीयन, सोशलिस्ट और लिबरल के अंदर में। कॉन्स्टिट्यूशन उसको क्लासीफाई नहीं करता। और प्लीज याद रखिएगा, fundamental rights, fundamental rights negative obligation है स्टेट के ऊपर में कि स्टेट ये नहीं कर सकता, सरकार ये चीजें नहीं कर सकती। डीपीएसपी पॉजिटिव ऑब्लिगेशन है कि भैया ये आपको क्या करना चाहिए, ये चीजें आपको इंप्लीमेंट करनी चाहिए, आपको ये इंश्योर करना चाहिए कि क्या हो, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ वेल्थ ना हो, ये चीजें ना हो, क्योंकि DPSP, uniform civil code, liquor ban, इन सब कारणों से डीपीएसपी क्या है, न्यूज में है। तो प्लीज याद रखिएगा, डीपीएसपी को पढ़ के जाइएगा। मैक्सिमम बच्चे सिर्फ और सिर्फ फंडामेंटल राइट पढ़ के जाते हैं, डीपीएसपी और फंडामेंटल ड्यूटी को मिस करके जाते हैं, ठीक है। तो प्लीज याद रखिएगा, प्लीज याद रखिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका, थर्ड स्टेटमेंट गलत है इसका, ए वन एंड टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। डीपीएसपी, राइट टू मैरी, किसी भी मर्जी से अपनी मर्जी की, अगर वो भी राजी हैं तो किससे शादी करने का अधिकार है आपके पास में, किस आर्टिकल के तहत में, आपको ये चीज़ तो पता ही है, ये ऑलरेडी कई बार हम डिस्कस कर चुके हैं। आर्टिकल 21 में जहां पर आप राइट टू लाइफ की बात करते हैं, वहां पर आपके पास ये भी अधिकार है कि आप अपनी मर्जी से किसी से भी क्या कर सकते हैं, शादी कर सकते हैं, राइट टू मैरी, ठीक है। Right to marry supreme court ने कई जजमेंट में बोला है। अगला question, extended producer responsibility. Extended producer responsibility का मतलब ये हो गया कि ई वेस्ट इतना ज्यादा जो प्रोड्यूस होता है उसके अंदर में जो प्रोड्यूसर है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उसको कैसे रिसाइकल किया जाए। अभी रिसेंटली इसके रिगार्डिंग क्या किया है, वो गवर्नमेंट ने एक और चीज पास करी है कि इतने परसेंटेज क्या करना है उनको, क्या करना है उनको रिसाइकल करना है, इतने परसेंटेज सिक्सटी परसेंट को रिसाइकल करना ही करना है। तो उसके रिगार्डिंग प्लीज याद रखिएगा, ई वेस्ट का जिक्र कहां पर है, इसमें कहीं पर भी ई वेस्ट है तो extended producer responsibility e waste, ठीक है, क्लियर है।
ठीक है, तो आई होप आप सभी ने सेशन को एटलीस्ट क्या किया होगा, इंजॉय किया होगा एटलीस्ट। और अगर इंजॉय किया है तो मैं आपसे यही कोशिश करूंगा कि जाते समय पर आप इसको लाइक करेंगे और सेशन एंड होने के बाद में एटलीस्ट आप इस पर एक कमेंट, अपना प्यारा सा कमेंट ज़रूर देंगे, क्योंकि मैं ये सेशन और ज़्यादा अगले, क्योंकि अब अगस्त शुरू होने वाला है तो अगस्त के अंदर में हम क्या करेंगे, पूरे के पूरे महीने करंट अफेयर पढ़ेंगे, फिर लास्ट के दिन पे हम क्या करेंगे, ऐसे ही दो ढाई घंटे बैठ के एक साथ क्या करेंगे, रिवाइज कर लेंगे। ठीक है, अच्छा गाना सुनना चाहते हो सारे के सारे हैं, ठीक है, ठीक है। हाँ, आंसर राइटिंग से रिलेटेड मैं डेली सुबह हिंदू न्यूज़पेपर का बाद में एक सेशन के अंदर मैं क्वेश्चन देता हूँ, आप सभी के सभी उसमें पार्टिसिपेट करा करिए, क्वेश्चंस अच्छे होते हैं, आप सभी के सभी इसमें करिए। ठीक है, तो सारी की सारी चीज़ें हैं और आप सभी को ये पता है दोस्तों कि ये आपके लिए ही है, सब कुछ अवेलेबल है आपके लिए। आप P R T live code use करके अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे में आपके इसको पूरे कोर्स को क्या कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं। कल से इसकी क्लासेस शुरू हो जाएंगी। इसका पीडीएफ थोड़े टाइम के बाद में मैं अभी शेयर कर दूंगा आपके साथ में, Prashant Tiwari PDF Telegram channel पर, इंस्टाग्राम पर मेरे साथ जुड़ जाइए सभी के सभी। और धीरे धीरे हम क्या करेंगे, इसको और ज़्यादा एक्टिव होने वाले हैं इंस्टाग्राम पर भी। मैं बहुत एक्टिवली पार्टिसिपेट करना चाहता हूँ कि आप सबको और ज़्यादा कैसे मैं आपकी तैयारी में हेल्प कर सकूँ रेगुलर, तो उसके अंदर में भी मिलेंगे। बाकी तब तक अपना क्या करिए, ध्यान रखिए, मुस्कुराते रहिए। और एक चीज़ और, अपने को ये समझ लीजिए कि आप जिस समय पर थोड़ा सा भी रिलैक्स करोगे वहाँ पर कोई ना कोई पढ़ रहा है। इतना अंदाज़ा लगा लो, सिर्फ और सिर्फ ये अंदाज़ा लगा लो कि अगर आप आधा घंटा नहीं पढ़ रहे हो या दस मिनट नहीं पढ़ रहे हो तो आपसे दस लोग आगे निकलते जा रहे हैं। आठ लाख बच्चे फॉर्म भरते हैं, आठ लाख में से पाँच लाख चार लाख बच्चे पेपर देने जाते हैं, उसमें से दस या बारह हजार बच्चे, दस या बारह हजार बच्चे Prelims क्वालिफाई करते हैं। फिर मेंस के अंदर में आपके तीन हजार बच्चे क्वालिफाई करते हैं, फिर तीन हजार में से सात सौ आठ सौ बच्चे निकलते हैं। तो जिस दिन आपको ये लगे कि आज मेरा पढ़ने का मन नहीं है, उस दिन अपने आप ऑटोमेटिकली अपने आप को डिसाइड कर लेना कि मैं पंद्रह या बीस पचास लोगों से क्या हूं, पीछे हूं। ये दिमाग है दोस्तों, सबसे ज्यादा अगर बेवकूफ आपको कोई बनाता है तो आपका दिमाग बनाता है। आप सोचो, आप सुबह उठना चाह रहे हो, मैं आपको प्रैक्टिकल एग्जांपल देता हूं। मैं रोज सुबह जब चार बजे उठता हूं ना, मैं रोज अपने दिमाग को बेवकूफ बनाता हूं। कैसे? चल कोई बात नहीं, ग्यारह बजे वाला सेशन ले ले। मैं कसम से बता रहा हूं, मैं ये कहता हूं ग्यारह बजे वाला सेशन लेते हैं, फिर उसका सो जाएंगे। अरे क्या बात है कर रहे हैं, थोड़ा सा काम कर लेते हैं, फिर रात में सोना ही तो है। ऐसे कर करके तो ये चीज़ आप कोशिश करिए, यही चीज़ आपको क्या करेगा, हेल्प करेगा। ठीक है, तो मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, मुस्कुराते रहिए। बाय बाय, टेक केयर दोस्तों, जय हिंद।